नमस्कार साथियों। साथियों, GHATNA CHAKRA में हम सामान्य भूगोल को देखेंगे और इसकी सारी क्वेश्चंस को देखेंगे, उसकी डीप अंडरस्टैंडिंग को समझेंगे। सबसे पहले भारत के भूगोल और विश्व भूगोल दो अलग-अलग चैप्टर में आपको ये दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। और भारत के भूगोल में 30 जो है वो टॉपिक हैं। इन 30 टॉपिक में जो सामान्य परिचय है उसको देखेंगे, लेकिन उसके उससे पहले हम लोग भौतिक विभाजन जो है वो पढ़ने वाले हैं। जो फिजिकल डिवीजन है भारत का उसको पढ़ेंगे। इसके अंदर सबसे पहला जो हमारा चैप्टर होगा वो है भारत के प्राकृतिक प्रदेश। ठीक है, तो चलिए साथियों, GHATNA CHAKRA में कुछ नोट्स दिए हुए हैं, उनसे शुरू करते हैं। मेरा ये कहना है कि कुछ भी छोड़ना नहीं है, क्योंकि एग्ज़ाम इतनी डीप में पूछी जा रही है तो वो कहीं से भी पूछे जा सकते हैं। तो कुछ नोट्स है, जैसे कि सबसे पहले इन्होंने पेलियोमैग्नेटिज्म के बारे में जो है वो चर्चा की है, जिसका हिंदी मतलब होता है पूरा चुंबकत्व। क्या है पेलियोमैग्नेटिज्म? पेलियोमैग्नेटिज्म क्या कहा, कहा जाता है कि जब आप चट्टान, अवसाद मतलब सेडिमेंट्स, चट्टान मतलब रॉक के निर्माण के समय के संरक्षित गुणों का अध्ययन करते हैं तो उसको हम कहते हैं पेलियोमैग्नेटिज्म। ठीक है, कि कैसे चट्टान और सेडिमेंट्स का निर्माण हुआ होगा और उसकी क्या कंडीशंस हुई होंगी, उसके फीचर्स क्या हुए होंगे। अगर आप ऐसी चीज़ों पर चर्चा कर रहे हैं तो आप ज़रूर पेलियोमैग्नेटिज्म पर जो है वो चर्चा कर रहे हैं। ये जो शब्द पैलियो है उसका कहने का मतलब होता है बहुत पुराना। ठीक है, इसलिए ये पैलियो का इस्तेमाल जो है जब हम आप हिस्ट्री भी पढ़ेंगे ना तो वहाँ भी आएगा। हाँ, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, तो पैलियो का मतलब पुराना और लिथिक का मतलब वहाँ हो जाता है स्टोनेज। ठीक है, और यहाँ पैलियो का मतलब पुराना और मैग्नेटिज्म का कहने का मतलब कि कि ये जो अर्थ की जो शक्ति है, हाँ, वो कहाँ से आई है, चाहे वो चट्टान का बनना हो या अवसाद का बनना हो, ये कैसे पहुँच आप तक पहुँच जा रही है। क्योंकि अर्थ में आपको पता है कि अ, लोहे की मात्रा अधिक है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ये बहुत दिखाती है। ठीक है, तो अगली बात हम चर्चा करते हैं। इन्होंने कहा कि विज्ञान की वह शाखा जो प्राचीन भूवैज्ञानिक घटनाओं के अध्ययन में सहायक होती है वो भी पेलियोमैग्नेटिज्म है। ठीक है, तो जब हम अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की अध्ययन करने पर जो है हम उतारू हो जाते हैं कि हमको नहीं अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड यानी चुंबकीय क्षेत्र का अध्ययन करना ही करना है, तो हम कहेंगे कि हम पूरा चुंबकत्व जिसको पेलियोमैग्नेटिज्म कहते हैं उससे आप कर सकते हैं। साथियों, फैक्ट के तौर पर यह भी याद रखने हैं कि महाद्वीपीय विस्थापन थ्योरी आपसे पूछा जा सकता है कि ये किसने दिया था, तो ये अल्फ्रेड वेगनर ने दिया था। इन्होंने ये कहा था कि जो समुद्र है, ठीक है, अल्फ्रेड वेगनर की जो थ्योरी है क्लास अलेवेंथ चैप्टर नंबर टू में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। लेकिन यहाँ छोटी-छोटी जानकारी आप ये जानिए कि इन्होंने पेंथलासा और लॉरेशिया की जो है वो पूरी डेफिनेशंस दी थी, आपको याद होगा। तो अल्फ्रेड वेगनर ने दी थी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, अंग्रेजी वाले लोगों के लिए जान लीजिए, ठीक है। ये जो महाद्वीपीय विस्थापन के का सिद्धांत था, इन्होंने ये कहा था कि भारतीय जो लैंड है, इंडियन मेनलैंड, जो आप देखेंगे कि हमारी जो अभी पेनिनसुलर इंडिया वाली जो भूमि है वो गोंडवाना लैंड का भाग है, ठीक है। यानी इस गोंडवाना लैंड में भारत भी शामिल था, ऑस्ट्रेलिया भी शामिल था, अफ्रीका शामिल था, दक्षिण अमेरिका शामिल था, अंटार्कटिका के क्षेत्र शामिल थे। ये बातें याद रखनी है, ठीक है। इस यही गोंडवाना जो लैंड है वो अलग होता है और अलग होकर जो है गोंडवाना लैंड जो है वो उत्तर की दिशा की ओर जो है वो बढ़ता है, और जब ये उत्तर की दिशा की ओर विस्थापित होने लगता है तो उस समय जो है वो यूरेशियन प्लेट से आकर टकराती है गोंडवाना लैंड। और उस समय जो टेथिस सी हुआ करती थी, उस वो टेथिस सी जो है जो गोंडवाना लैंड टकराती है यूरेशियन प्लेट से, तो उसके जो सेडिमेंट्स थे उन्होंने एक पहाड़ का रूप ले लिया, और वही पहाड़ जो है वो हिमालय और जो पश्चिम एशिया की पर्वतीय श्रृंखला जो है वो उस रूप में दिखती है। इसलिए आप हिमालय को बहुत युवा स्थलाकृति कहेंगे दूसरे आ, पर्वतों के तुलना में। जैसे अरावली जो है वो बहुत पुरानी पर्वत है, यानी अरावली के तुलना में हिमालय जो है वो नवीन पर्वत है, युवा पर्वत है। ये बातें क्लियर हो जानी चाहिए। हिमालय के तराई क्षेत्र में पाताल तोड़ कुएं भी पाए जाते हैं, ये क्लियर है। ये जो टेथिस सी थी, क्योंकि आपको पता है कि गोंडवाना लैंड जो है आकर टकराया किससे, यूरेशियन प्लेट से, और वहाँ जो टेथिस सी थी उसके सेडिमेंट्स जो है उन्होंने पहाड़ के रूप लिए, यानी हिमालय के रूप में ऊपर उठे। और ये जो आपके पेनिनसुलर इंडिया वाले एरिया थे, जो आज का बेंगलुरु और कर्नाटका वाला एरिया दिखता है या तमिलनाडु वाला एरिया दिखता है, ठीक है, वो तमिलनाडु वाला एरिया जो आपको दिख रहा है या कर्नाटका वाला एरिया दिख रहा है, इस इस कर्नाटका वाले एरिया के ऊपर आएंगे तो इसके बीच वाला हिस्सा जो है आपको धंसा हुआ नजर आएगा, ठीक है, और एक बहुत बड़ा बेसिन का निर्माण होता है, ठीक है। और यही बेसिन जो है धीरे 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 भ, इस भरता है और यही बेसिन पर आज जो है आप देखेंगे कि INDIA की जो नॉर्थ प्लेन्स है इसी बेसिन पर विकसित होती है। इस प्रकार साथियों आप देखेंगे कि हमारे साथ जो है वो बेसिकली हम भारत को चार तरीकों से बांट सकते हैं, चार प्राकृतिक प्रदेशों के रूप में भारत बढ़ सकता है। एक तो हमने पर्वत देखा जो गोंडवाना और यूरेशियन प्लेट के टकराने से बनी। दूसरी बात कि गोंडवाना जो है उसका हिस्सा जो है वो प्रायद्वीपीय भारत आज गोंडवाना लैंड को कहते हैं। गोंडवाना और यूरेशियन प्लेट के टकराने से जो पर्वतीय क्षेत्र बना तो इसके बीच में ना गैप आ गया, एक भ्रंश पैदा हो गई, ठीक है, एक द्रोणी पैदा हो गई। इस गैप को धीरे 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 बहुत सालों लगे इस गैप को भरने में, और वो गैप जब भरा तो एक मैदान का रूप ले लिया जो आज भारत का मैदान कहा जाता है, जिसको नॉर्दर्न प्लेन्स कहते हैं, उत्तरी मैदान कहते हैं, ठीक है। तो इस भाग में बांट सकते हैं। अगली बात कि भारत जो है एक पेनिनसुला है, तीन रूप से जो है वो तीन तरफ से जो है नदियों से घिरा है। तो भारत के पास तट भी हैं और भारत के पास कुछ द्वीप भी हैं, मतलब इन्हीं अलग जो सागर हैं इनमें भारत के कुछ कुछ जो है वो आइलैंड्स हैं, द्वीप हैं। तो भारत को इन चार हिस्सों में आप बांट कर देख सकते हैं। साथियों जो प्रायद्वीपीय पठार है, मतलब बेंगलोर वाला इलाका या कर्नाटक या तेलंगाना वाला इलाका, वहाँ तो आपको पता है कि वो सबसे प्राचीनतम भाग है, सबसे एंशिएंट पार्ट आपकर आपसे पूछा जाए तो वो भारत का वही वाला हिस्सा है। इसका आउटलाइन आपको मेघालय की पहाड़ी में दिखेगा, क्योंकि मेघालय की पहाड़ी में आप कहेंगे कि अच्छा कर्नाटक का या महाराष्ट्र का हिस्सा मेघालय में कैसे चला गया, क्योंकि ये हिस्सा बहुत बड़ा हुआ करता था, ठीक है, लेकिन धीरे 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 गैप पैदा हो गई इस हिस्से में, इसलिए कुछ हिस्सा मेघालय में दिखता है, लेकिन मेघालय वाला जो हिस्सा है ना वो प्राचीनतम भारत का ही एक पार्ट रहा है, ठीक है। और ये मालदा गैप से अलग होता है, ये भी याद रखेंगे। मालदा फॉल्ट अंग्रेजी में इसको कहेंगे, मालदा फॉल्ट।
ठीक है, जो राजमहल पहाड़ी है वहाँ से गैप ये पैदा होता हुआ आपको दिखेगा। साथियों, यहाँ जो चट्टानें आपको पाई जाएंगी वो इग्नियस होंगी, आग्नेय होंगी, रूपांतरित होंगी, यानी मेटामॉर्फिक जो है वो चट्टानें आपको मिलेंगी। क्यों? क्योंकि ये ये जो बहुत पुरानी हिस्सा थी और यहाँ जो है वो लावा, और क्योंकि वो टूट कर बाहर आ रहा था और नॉर्दर्न ड्रिफ्ट कर रहा था, तो यहाँ लावाओं का जो है वो एक सवाल सा एकदम पूरा प्रवाल सा बह रहा था, तो आपको ये बातें दिखेगी। ठीक है, एक बात और याद रखना है, अब जब चट्टान हम पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे, लेकिन धारवार क्रम की जो चट्टानें हैं उनका निर्माण सबसे पहले आर्कियन क्रम की चट्टानों के रूपांतरण अथवा भ्रमण से हुआ। ये शिलाएं अत्यधिक धात्विक होती हैं। ठीक है, मतलब अगर मेटल की अगर आवश्यकता अगर आपसे पूछी जाए तो वो किसमें होंगी? धारवार क्रम की चट्टाने में। इसमें लोहा, सोना, मैग्नीज, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन, सीसा आदि के खनिज पाए जाते हैं। वहीं कुछ और चट्टाने हैं, मेटल्स कहाँ से पाया जाएगा? चट्टानों से, रॉक्स से। तो उसी रॉक्स में एक तो धारवार क्रम की चट्टाने हैं जहाँ से मेटल पाया जा रहा है, एक है कुडप्पा क्रम की चट्टाने। ठीक है, कुडप्पा क्रम की चट्टाने का का जो निर्माण है वो धारवार के चट्टानों के बाद हुआ है। ठीक है साथियों, आप इस बात को समझिए, जो आपकी किताबों में दी गई है ये एक ऑडियो बुक की तरह है। थोड़ी एडिशनल फैक्ट्स को मैं ऐड करूंगा ताकि कि ये लेक्चर बोरिंग ना हो, लेकिन जो यहाँ ख़त्म हो रही है चीज़ें वहीं ख़त्म होंगी, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। ठीक है, ज़रूरी है कि थोड़े नोट्स आपको पढ़ लिए जाएं, क्योंकि मुझे पता है कि आपके पास अगर ये बुक है तो सिर्फ आप क्वेश्चन ही बनाएंगे, ये नोट्स पढ़ेंगे नहीं, जबकि ये नोट्स बहुत क्रिस्पी और बहुत अच्छे बनाए गए हैं। ठीक है, तो कुडप्पा क्रम की चट्टानें जो हैं वो धारवार के बाद बनी हैं। उसके बाद एक चट्टान और है विंध्यन क्रम की चट्टानें, मतलब तीन तरीके की चट्टानों को आप देख रहे हैं। एक तो धारवार हो गया, दूसरा हो गया कुडप्पा, तीसरा हो गया विंध्यन क्रम की चट्टानें, जो इसका निर्माण कुडप्पा के भी बाद हुआ। यानी सबसे अगर पहले कोई चट्टान बना है तो वो धारवार बना और सबसे अंत में विंध्यन। ठीक है, विंध्यन में के चट्टानों में जो है चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी, ये सारी मिलती है। विंध्यन क्रम की जो चट्टानें हैं वो काफ़ी समय तक गोंडवाना क्रम की चट्टानों का का निर्माण हुआ।
ठीक है, यानी विंध्यन क्रम के चट्टानों के काफ़ी बाद, यानी गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं, अगर मैं यहाँ ये लिखूं कि गोंडवाना क्रम की चट्टानें अंतिम हैं, तो क्या ये मेरी बातें सही है? ठीक है, हालांकि मुख्य रूप से हम यही तीन तीन देखते हैं कि कौन, धारवाड़, कुडप्पा और विंध्यन। फिर एक गोंडवाना क्रम की चट्टानें होती हैं जो सबसे अंतिम में बनता हुआ नजर आता है। भारत का अधिकांश जो कोयला है वो यही गोंडवाना क्रम की चट्टानों यानी गोंडवाना क्षेत्र से प्राप्त होता है। इस कोयले में जो उच्च श्रेणी का होता है और इसका सर्वाधिक जो पार्ट है ना वो बिटुमिनस कोयले की प्राप्ति इसी गोंडवाना क्रम की चट्टानों से होती है, जिसमें सल्फर की मात्रा जो है न्यूनतम होती है। साथियों, कोयले की जो है वो अलग-अलग जो है वो कैटेगरी होती है। कोयले में सबसे अच्छी कैटेगरी जो होती है वो एंथ्रेसाइट्स की होती है, उसके बाद बिटुमिनस आता है। तो हमारे पास जो है सेकेंड क्लास कोयले की अच्छी क्वालिटी आपको मिलती है। तो बिटुमिनस जो कोयला हमारे पास मिल रहा है वो भी गोंडवाना क्रम की चट्टानों से मिल रहा है। तो ये बातें याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो चट्टानें हैं आपके पास वो क्रम के हिसाब से कितनी हैं, तो चार हैं, धारवाड़, कुटप्पा, विंध्यन और गोंडवाना, और इसी क्रम में इसका निर्माण भी हुआ है। क्लियर है? अब हम प्रश्नों पे आ सकते हैं, जिसका इंतज़ार आप बहुत देर से इस वीडियो के लिए आपने छः मिनट हमारे साथ दिए हैं लगभग इस नोट्स को पढ़ने के लिए। इस नोट्स को पढ़ने के बाद आपकी जो चीज़ें हैं आप देखेंगे कि और आसान हो जाएंगी। कौन सा कथन असत्य है? सबसे पहले क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि इन्होंने ये कहा कि असत्य, इनकरेक्ट कौन सा है। सबसे पहले जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र है भारत का वो सबसे प्राचीनतम भाग है, ये तो सही है एकदम से, इसमें कोई दो राय नहीं है, सबसे प्राचीनतम भाग है प्रायद्वीपीय भारत वाला। हिमालय विश्व का सबसे नवीन पर्वत है और नवीन में भी वो फोल्डेड पर्वत है, वलित पर्वत है, ये भी सही है। भारत में गोंडवाना शिलाओं में कोयले का बृहत्तम भंडार है, ये भी सही है। ठीक है, तो ये तीनों जो है ना वो सही आपको दिखता है। सी ऑप्शन क्या है कि भारत के पश्चिमी समुद्र तट का निर्माण नदियों के जमाव द्वारा हुआ है। जो पश्चिमी है, जो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट का निर्माण नदियों के जमाव के द्वारा नहीं हुआ है। वेस्टर्न घाट का तो निर्माण चूंकि उधर की जो प्लेट है ना वो टूट गई थी, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ भारत के पश्चिमी जो समुद्र तट का निर्माण नदियों के जमाव के द्वारा नहीं बल्कि भूमि के उत्थान और निर्गमन के कारण हुआ है। ठीक है, और भारत का के में जो कोयले का विशाल भंडार है यहीं की गोंडवाना शैलों में जो है वो मिलता है। हिमालय विश्व में सबसे नवीन पर्वतों में से एक है।
ठीक है, तो ये इसके एक्सप्लेनेशंस जो है वो आप तक पहुंचाए जा रहे हैं, लेकिन ये जो हिस्सा है ये गलत है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा कि ये जो सी है वो आप अपने आप में गलत है। ठीक है, क्योंकि ये जो वेस्टर्न घाट का निर्माण जो है वो अब एक तरीके से हुआ ये कि जो हिमालय का, जो वेस्टर्न घाट का का हिस्से का निर्माण अगर आप पूछेंगे मेरे से तो वो उसका निर्माण हुआ है कि वो टूटने से, श्रिंक करने से, जो प्रायद्वीपीय भारत का एक हिस्सा है वो टूट के समुद्र तल के अंदर चले गई। इसके कारण जो है ना वो, वो वेस्टर्न घाट का हिस्सा जो है ऊपर थोड़ा उठ गया और उसकी जो हिस्सा है वो नीचे चली गई, तो वहाँ से वेस्टर्न घाट का निर्माण होता हुआ आपको दिखेगा। ठीक है, तो इस इसका जो है सी ऑप्शन गलत आपको दिखेगा। सातवां है कि आपको सूची वन से सूची टू को जो है सुमेलित करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम आते हैं डेक्कन ट्रैप पे। साथियों, डेक्कन ट्रैप जो है वो डेक्कन ट्रैप, इसका उत्तर हो जाएगा क्रिटेशियस, मतलब नूतन जो है वो इसका उत्तर हो जाएगा। दूसरा है कि पश्चिमी घाट, इसका उत्तर हो जाएगा उत्तर नूतन। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं अरावली। अरावली जो हिस्सा है उसका हो जाएगा प्री कैम्ब्रियन समय में ये बना है अरावली। और नर्मदा और ताप्ती, नर्मदा और ताप्ती जो है वो अत्यंत नूतन, मतलब अभी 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 जो है नर्मदा और ताप्ती की, की जो है वो बनी है। नूतन मतलब क्या? नूतन मतलब कि जो नया, नवीन। ठीक है, तो डेक्कन ट्रैप जो है वो अभी अभी क्रिस्टेशियस पीरियड में बनी। जो वेस्टर्न घाट है वो उत्तर नूतन है, यानी पोस्ट जो है वो क्या कह सकते हैं, पोस्ट नूतन है, ऐसे ऐसे इसको कह सकते हैं। इसके बाद अरावली जो है वो प्री कैम्ब्रियन एरा में बनी है और नर्मदा और ताप्ती जो है वो अत्यंत नूतन समय में बने। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बी। बी को जो है वो सुमेलित हो रहा है। यूपीएससी ने उसे उन्नीस सौ संतानवे में पूछा है। ठीक है, आठवें नंबर पे आते हैं। आठवां नंबर है कि एक चीज़ समझिए कि ये जो उत्तर नूतन को अंग्रेजी में कहेंगे सेनोजोइक, ठीक है। मुझे भी समस्या हो रही थी कि उत्तर नूतन का अंग्रेजी क्या होता है, वो सेनोजोइक होता है, ठीक है। अरावली की उत्पत्ति प्री कैम्ब्रियन में, ये सब जानता है, ये आसान है, ठीक है, ठीक है। पश्चिमी घाट सेनोजोइक में बना था, यानी वेस्टर्न घाट, ये लिख लीजिए वेस्टर्न घाट, ठीक है। वो कब बना था? एस है ना, एस फॉर सेनोजोइक, ऐसे कर सकते हैं आप। सेनोजोइक काल में बना था। ये डक्कन ट्रैप क्रेस्टेसियस पीरियड में ये बना था, डेक्कन ट्रैप। डेक्कन ट्रैप जो है वो क्रेस्टेसियस पीरियड में बता, बना था, ठीक है। और नर्मदा ताप्ती की जो जलोढ़ निक्षेप है वो अत्यंत नूतन काल में बनी है, कि मतलब अभी अभी बना है, ठीक है। केरल का जो कुट्टानाड है वो प्रसिद्ध किस लिए है? केरल का जो कुट्टानाड है वो प्रसिद्ध किस लिए? क्योंकि वो भारत का सबसे न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है। कौन? केरल का कुट्टानाड, ठीक है। ये जो केरल का कुट्टानाड है भारत का सबसे न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है। समुद्र तल से नीचे अपनी खेती के तरीकों के लिए ये कुट्टानाड प्रसिद्ध है। इसे कुट्टानाड को केरल के धान के कटोरे के रूप में भी कहा जाता है। तो कुट्टानाड जो है वो केरल के धान के कटोरे के रूप में जो है वो जाना जाता है साथियों, ये याद रखेंगे आप, ठीक है। केरल के धान के कटोरे के रूप में आप किसे जानते हैं? कुट्टानाड को। कुट्टानाड सतत कृषि, मत्स्य पालन के लिए जाना जाता है। और जो यू यूएनओ की संस्थान है FAO, food and agriculture organisation, ये कुट्टानाड की जो खेती के तरीके हैं उसको GIAHS मतलब global important agriculture heritage system, GIAHS, GIAHS global important agriculture heritage system घोषित किया है FAO द्वारा, ठीक है। तो कुट्टानाज जो है आप याद रखेंगे, यूपीपीसीएस ने कुट्टानाज को 2015 में पूछा है, इसलिए भी ये जरूरी है कुट्टानाज। निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल का क्षेत्र है? साथियों मरुस्थल का जो क्षेत्र है वो राजस्थान में पाया जाएगा मरुस्थल, ठीक है। और राजस्थान जो है वो सिंधु क्षेत्र इसको कहते हैं। 2018 में M P P C P C S ने इसको पूछा है। भारत का विशाल मरुस्थलीय भाग थार का मरुस्थल है। यह भारत और पाकिस्तान के बीच, भारत के राजस्थान राज्य और पाकिस्तान के सिंध प्रांत के बीच जो है वो फैला है। लगभग दो लाख वर्ग किलोमीटर में ये विस्तारित पूरे सिंधु क्षेत्र में जो है वो फैला है ये। ठीक है, तो ये बातें याद रखेंगे। दसवां नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवार जो है वो भूस्तरीय रचना वाला नहीं है। साथियों, मैंने आपको कहा कि यहाँ आपको टोटली बीपीएससी ने 2019 में ये पूछ लिया कि धारवार इसमें सिस्टम कौन नहीं है। साथियों, मैंने आपको बताया था अभी ही, अभी लेकिन चूंकि हमने आपको ये बताया कि चट्टाने जो हैं वो चार तरीके के हो सकते हैं। आर्कियन क्रम की चट्टानें, धारवार क्रम की चट्टानें, विंध्यन क्रम की चट्टानें और सबसे अंतिम में जो बनती है वो गोंडवाना क्रम की चट्टानें बनती है। इनमें से कौन सा जिला धारवार क्रम की चट्टानें का जिला नहीं है? तो मतलब आपको मैंने ये बताया था कि कुछ चट्टानें हैं जहाँ से मेटल प्राप्त होती है, कुछ चट्टानें हैं जहाँ से मेटल प्राप्त नहीं होती। बिहार ज्योग्राफी से ये क्वेश्चन पूछा गया 2019 में और इसका सही उत्तर है रोहतास। रोहतास से में धारवार क्रम की चट्टानें नहीं है, ठीक है, तो वहाँ कौन सी चट्टानें हैं ये भी जान लो आप। तो बिहार में धारवार क्रम की जो चट्टानें हैं बिहार के दक्षिण पूर्व बिहार के अंतर्गत आते हैं। इनमें मुंगेर आ जाता है, इनमें नवादा आ जाता है, इनमें जमुई आ जाता है। ये तीन जिले एम एन जे मनोज से मैं याद रखता हूँ, मुंगेर, नवादा और जमुई जिले में धारवार क्रम की चट्टानें हैं। वहीं रोहतास चूँकि साउथ वेस्ट वाला हिस्सा है, दक्षिण पश्चिम वाला हिस्सा है, इस क्षेत्र में विंध्यन क्रम की चट्टानें आपको मिलेंगी। और ये जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं वो सोन नदी के द्वारा जो है वो कैमूर और सोन नदी जो है, कैमूर की पहाड़ी और सोन नदी के बीच जो है ये पाई जाती है। तो आप ये याद रखेंगे कि विंध्यन क्रम की चट्टानें वो रोहतास के तरफ हैं और मुंगेर, नवादा और जमुई वाला जो क्षेत्र है वो वहाँ धारवार क्रम की चट्टानें पाई जाएंगी।
अब यूपीपीसीएस ने 2016 में एक प्रश्न पूछा, ये कौन सी चट्टाने, चट्टान प्रणाली है जिसमें भारत की जो है वो नवीनतम ये चट्टान प्रणाली है। साथियों, हमने अभी पढ़ा था कि चाहे वो धारवाड़ हो, चाहे वो कुडप्पा हो, विंध्यन हो, गोंडवाना हो, तो गोंडवाना सबसे अंतिम में बना, ठीक है। और ये गोंडवाना जो है वो विंध्यन के बाद बनता है, ठीक है। तो हमने इसको पढ़ा था। अगर इसके कोई कुछ नोट्स हैं तो वो देख लेते हैं। ये जो धारवाड़ क्रम की जो चट्टानें हैं, धारवाड़ क्रम की चट्टानों को आर्कियन क्रम की भी चट्टानें कहते हैं, ठीक है। धारवाड़ क्रम की चट्टानों को आर्कियन क्रम की भी चट्टानें कहते हैं। और धारवाड़ क्रम की चट्टानों में आपको सबसे ज़्यादा मेटल्स प्राप्त होंगे। इसमें सोना, लोहा, मैग्नीज, अभ्रक, कोबाल्ट, इन ये सारी चीज़ें प्राप्त होंगी। उसके बाद दूसरे क्रम की चट्टानें हैं कुडप्पा क्रम की चट्टानें, इनका निर्माण धारवाड़ क्रम की चट्टानों के बाद हुआ। उसके बाद है विंध्यन क्रम की चट्टानें, और विंध्यन क्रम की चट्टानों में चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी, ये वर्ण मिट्टी आदि प्राप्त होते हैं। और यही विंध्यन क्रम की चट्टानें साथियों 2019 में जो है उन्होंने पूछ लिया कि विंध्यन क्रम की चट्टानें जो हैं बिहार में कहाँ पाई जाती हैं। हालांकि क्वेश्चन उल्टा पूछा है लेकिन मैं इसे सीधा कर दे रहा हूँ। तो ये विंध्यन क्रम की चट्टानें जहाँ जहाँ चूना पत्थर पाया जाएगा, जहाँ बलुआ पत्थर पाया जाएगा, और बिहार का ये हिस्सा कैमूर और रोहतास वाला क्षेत्र है, ठीक है। तो विंध्यन क्रम के चट्टानों के बहुत दिनों के बाद गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण होता है और भारत का अधिकांश कोयला यही गोंडवाना क्रम की चट्टानों से मिलता है। तो साथियों अगर मुझे लिखना हो तो धारवाड़ क्रम की चट्टानें, कुडप्पा क्रम की चट्टानें, विंध्यन क्रम की चट्टानें और उसके बाद गोंडवाना क्रम की चट्टानें जो है डी के बी जी, ठीक है, ये चार तरीके के चट्टानें जो हैं वो पाई जाती हैं। और ये धारवाड़ क्रम की चट्टानें हैं ये मेटल के लिए जो है वो फेमस है। इस तरीके से हमने साथियों चैप्टर नंबर वन कंप्लीट किया है अभी भौतिक विभाजन का। दूसरा चैप्टर है उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, इसको पढ़ते हैं। साथियों इस चैप्टर को भी पहले नोट्स के माध्यम से पढ़ेंगे जो हमें हमारी पूरी क्वेश्चन सॉल्विंग की कैपेसिटी को आसान करेगा। उत्तर का पर्वतीय प्रदेश हमारा चैप्टर है, मतलब कि ये जो नॉर्थ वाला इलाका है जहाँ हिंदी भाषी हम लोग जो लोग हैं, या उत्तराखंड वाला इलाका हो गया, या कश्मीर वाला इलाका हो गया, या असम वाला इलाका हो गया, या अरुणाचल प्रदेश वाला इलाका हो गया, ये सारे इलाके जो हैं वो नॉर्थ में हैं। यहाँ पहाड़ पाए जाते हैं, इन्हीं पहाड़ों की जो है विशेषता जानेंगे। और ये इस पहाड़ का नाम है क्या? हिमालय। तो भारत की उत्तरी सीमा में जो है हिमालय है, और हिमालय सबसे युवा पहाड़ है दुनिया में। ये नवीन वलित पर्वत है, मतलब कि एकदम न्यू फोल्ड माउंटेन कहेंगे। और ये पहाड़ एक पहाड़ नहीं है, ये पहाड़ों की श्रृंखला है, सीरीज ऑफ पहाड़ें यहाँ पाई जाती हैं। साथियों, इसके उत्तर पूर्व की दिशा में सिंधु है और इसके जो पूरे के पूरे ये पहाड़ जो हैं वो सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्र तक फैली हुई पहाड़ें हैं। बहुत ही बड़ी पहाड़ें हैं, आपको ये जानकर हैरानी होगी और ये खुशी भी होगी कि विश्व की सबसे ऊंची जो पर्वत श्रेणी है ये इसी पहाड़ पर है, माउंट एवरेस्ट। और हिमालय की लगभग 2500 किलोमीटर की लंबाई है और इसकी जो औसत चौड़ाई है वो 240 किलोमीटर की है। ये अर्धवृत्त के रूप में फैला हुआ है। लेकिन साथियों, जिसे जिस चीज़ को आपको याद रखनी है वो ये कि इसकी चौड़ाई कश्मीर में तो बड़ी होती है 400 किलोमीटर की, लेकिन अरुणाचल तक प्रदेश पहुंचते पहुंचते इसकी चौड़ाई जो है वो 150 किलोमीटर तक ही होती है। तो साथियों, आपको ये जानना है कि भारत में जो हिमालय का विस्तार है 2500 किलोमीटर तो है, लेकिन हिमालय जो है वो चौड़ा है कश्मीर में, और जब वो हिमाचल तक पहुंचता है, सॉरी अरुणाचल तक पहुंचता है, तो वो उसकी चौड़ाई कम होते होते 400 से 150 किलोमीटर तक होती है। इसे याद रखना है, ठीक है। और मैंने आपको बता के ही रखा है कि कि ये जो है कश्मीर से स्टार्ट होता है, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, फिर मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। ये जो मणिपुर, मिजोरम, म्यांमार वाला हिस्सा है, और ये फिर आपको दिखेगा कहाँ, ये जो आप जान रहे हैं ना, ये अंडमान एंड निकोबार, वहाँ तक हिमालय का हिस्सा जाता है, आप ये समझिए। मतलब पूरा हिमालय इस तरीके से है कि अगर इंडिया का हिस्सा बनाए, सॉरी ऐसे भारत अगर बनाए, तो हिमालय जो है ना, क्या ऐसे बन सकता है ना, ये देखिए हिमालय ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, यहाँ अरुणाचल प्रदेश पहुंचा, अरुणाचल प्रदेश से सीधा ऐसे, ठीक है। तो वो वाला जो हिस्सा है ना, ये है म्यांमार, ठीक है, म्यांमार वाला हिस्सा, और ये है इंडिया, ठीक है। तो ये वाला जो हिस्सा है ना, यहाँ जहाँ नागालैंड है, मणिपुर है, ये सारे जो इलाका है, यहाँ अरुणाचल प्रदेश है, ये वाला इलाका भी जो है, मतलब कि ये जो इधर ईस्ट की तरफ जाती है, ईस्ट के बाद ये मुड़ जाती है साउथ की तरफ, ठीक है, हिमालय। तो साउथ ईस्टर्न मूव इसका होता है, ठीक है। और ये यहाँ फिर कहाँ चल तक चले जाती है, अंडमान निकोबार तक चली जाती है। ये बातें याद रखनी है आपको, ठीक है। जो बातें आपको और भी याद रखनी है वो मैंने आपको यहाँ बता दी है कि हिमालय की जो पश्चिमी भाग है, जो कश्मीर वाला एक इलाका है, वो अधिक चौड़ाई में है और उसमें ऊंचाई में में, में भी जो है इसमें अधिक डाइवर्सिटी पाई जाती है। तो पश्चिमी भाग जो है ना हिमालय का, जहाँ कश्मीर वाला एक इलाका है, वहाँ तो उतनी डाइवर्सिटी नहीं मिलेगी, लेकिन पूर्वी भाग में जो असम वाला इलाका है, जो अरुणाचल प्रदेश वाला इलाका है, वहाँ बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी, जो नेपाल वाला इलाका है वहाँ बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी दिखाई देती है। ठीक है। अच्छा, हिमालय के को जो है हम चार भागों में बांट कर देखते हैं, और ये जो चार भाग में हमने हिमालय को बांटा है, चाहे वो ट्रांस हिमालय हो, चाहे वो ग्रेट हिमालय हो, चाहे वो मिडिल हिमालय हो, चाहे वो शिवालिक हो, ये जो चार भाग हैं इसको हमने इसलिए चार भागों में बांटा है क्योंकि इसके निर्माण की जो आयु है वो अलग-अलग है। ठीक है, अगर आप ट्रांस हिमालय की बात करें तो इन ट्रांस हिमालय का निर्माण इन चारों में से सबसे पहले हुआ और इसका निर्माण जो है वो क्रेटेशियस टर्सरी काल में हुआ। ठीक है, दूसरी बात, अगर आप महान हिमालय की बात करें, जो ग्रेट हिमालय जिसको आप हिमाद्री भी कहते हैं, ठीक है, उसका निर्माण जो है वो ओलिगोसीन युग में हुआ, मतलब आज से 25 से 40 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ इसका निर्माण। वहीं जो लघु हिमालय है जिसको मिडिल हिमालय कहते हैं, वो मिडिल मायोसीन पीरियड में हुआ, मतलब 14 मिलियन ईयर एगो। और जो शिवालिक है, जो सबसे नवीनतम श्रेणी है, उसका निर्माण जो है 5 से 1.7 मिलियन ईयर एगो पहले हुआ। ठीक है, तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये याद रखनी है। हिमालय का जो उत्तरी भाग है, अब हम ग्रेट हिमालय को पढ़ने जा रहे हैं, वहाँ महान हिमालय या उसी महान हिमालय को हम इंटरनल हिमालय, आंतरिक हिमालय भी कहेंगे या हिमाद्री के नाम से उसको जानते हैं। ये एक कंटिन्यूअस सीरीज ऑफ माउंटेन है। इसमें औसतन जो माउंटेन की ऊंचाई है वो 6000 मीटर की है और विश्व की सबसे ऊंची ऊंची चोटी जो है इसी माउंटेन पे है। आप देखेंगे कि माउंट एवरेस्ट की जो चोटी है वो ग्रेट हिमालय पर ही है। हालांकि माउंट एवरेस्ट की जो चोटी है वो नेपाल और तिब्बत की सीमा पर स्थित है और चाइना क्लेम करता है कि तिब्बत उसका है। ठीक है, हमारे यहाँ की जो कंचनजंगा है, जो हिमालय पर्वत की में स्थित विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है, वो भी इस यहीं स्थित है ग्रेट हिमालय में। कंचनजंगा के पूर्व में जो है वो ईस्ट की तरफ तीस्ता नदी बहती है और कंचनजंगा के वेस्ट में तामूर नदी जो है वो बहती है, मतलब ये दो नदी, दो टी के बीच जो है कंचनजंगा जो है वो स्थित है। एक तरफ तामूर नदी और दूसरी तरफ टिस्टा नदी और उसके बीच है कंचनजंगा, ये याद रखेंगे। कंचनजंगा पूर्वी नेपाल और भारत के सिक्किम राज्य की सीमा पर स्थित है। ये जो अन्नपूर्णा चोटी है वो उत्तर मध्य नेपाल में है और धौलावीरा चोटी भी नेपाल में है। तो अन्नपूर्णा और धौलावीरा जो है ये नेपाल में है। साथियों, मैं सिर्फ फैक्ट्स पढ़ रहा हूँ जो आपके, मुझे पता है कि आपके पास ये बुक है, आप नहीं पढ़ेंगे, लेकिन एक बार ये फैक्ट्स आपके कानों तक पहुँच जाने चाहिए, फिर क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये जो ग्रेट हिमालय है, अभी तक हम ट्रांस हिमालय को क्यों नहीं पढ़ रहे? क्योंकि ट्रांस हिमालय जो है उसको लेकर अधिक सवाल भी नहीं पूछे जाते और ट्रांस हिमालय को हिमालय को का हिस्सा हम मानते नहीं है। ये जो काराकोरम वाला हिस्सा है ना, वो ट्रांस हिमालय वाला हिस्सा है, ठीक है, वो बहुत पहले बना था, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ जो क्वेश्चंस आते हैं ये ट्रांस हिमालय से के अलावा, मतलब ये जो काराकोरम ट्रांस हिमालय वाला हिस्सा है ना, वो पीओके में आता है बेसिकली। तो चूँकि उस पर अभी भारत का आधिकारिक कंट्रोल है नहीं, इसलिए ट्रांस हिमालय के क्वेश्चंस बहुत कम आते हैं, इसलिए इसके नोट्स में भी शामिल ट्रांस हिमालय नहीं है, ठीक है। चूँकि मैं पूरे के पूरी GEOGRAPHY आपको नहीं पढ़ा रहा, इसके नोट्स में जो चीज़ें दी गई है उसी को पढ़ रहा हूँ, कोई एडिशनल फैक्ट्स मैं ऊपर से भी ऐड नहीं कर रहा, ठीक है। लेकिन जहाँ जहाँ वो ज़रूर पड़ेंगे मैं ऐड करूँगा, लेकिन आपको बहुत अटेंटिवली सुनने पड़ेंगे। ये जो महान हिमालय है, मतलब ग्रेट हिमालय, ये एसिमेट्रिक है, इसकी वलय की प्रवृत्ति। हिमालय के इस भाग को का क्रोड ग्रेनाइट का बना हुआ है और ये हिस्सा हमेशा बर्फ से ढकी रहती है। हिमालय से जो नदियां निकलती हैं वो पेरिनियल नदियां होती हैं, मतलब सतत वाहिनी नदियां होती हैं। महान हिमालय के दक्षिण में, मतलब साउथ में स्थित है मध्य हिमालय या लघु हिमालय, ठीक है, जो और भी ज़्यादा जो है वो फोल्डेड है, संपिंडित है, ठीक है। और इस यहाँ जो औसतन ऊंचाई है वो सैंतीस सौ मीटर से पैंतालीस सौ मीटर के बीच है, जबकि ग्रेट हिमालय में 6000 मीटर की औसतन ऊंचाई थी, ठीक है। 60 से 80 किलोमीटर की जो है वो चौड़ाई है। मध्य हिमालय में पीर पंजाल रेंज जो है वो सबसे लंबी है, ये याद रखेंगे आप। मध्य हिमालय में अगर सबसे कोई लंबी है तो वो है पीर पंजाल रेंज, ठीक है। कौन सा? मध्य हिमालय में अगर सबसे कोई लंबी है तो वो है पीर पंजाल रेंज। धौलाधर और महाभारत श्रृंखलाएं भी मध्य हिमालय का पार्ट है।
मध्य हिमालय में कश्मीर की घाटी और हिमाचल के कांगड़ा और कुल्लू की घाटियाँ भी शामिल हैं। ठीक है, तो मध्य हिमालय का जो हिस्सा है ना वो उसमें उत्तराखंड वाला हिस्सा बहुत और कश्मीर वाला हिस्सा, हिमाचल वाला हिस्सा बहुत आता है। ठीक है, हिमालय के सबसे बाहरी श्रृंखला को शिवालिक कहते हैं। यह शिवालिक सबसे नवीनतम श्रेणी का है और इसकी चौड़ाई 10 से 50 मीटर की है। ठीक है, और 900 से 1000 मीटर के बीच जो है इसकी ऊंचाई है। ये सबसे संकीर्ण वाला जो है हिस्सा है, यहाँ से जो नदियाँ हिमालय से निकलती हैं वो यहाँ से जो है बहुत सारे अवसाद यहाँ आकर जमा करती हैं। निम्न हिमालय जो है वो लघु और शिवालिक हिमालय के बीच स्थित लंबवत घाटी को दून के रूप में जाना जाता है। ये दून का जैसे देहरादून हो गया, कोटली दून हो गया, पाटली दून हो गया, ये सारे जो दून है ना, दून किसको कहेंगे? ये जो मिडिल हिमालय और शिवालिक के बीच एक बहुत लंबी घाटी है, ठीक है, बहुत लंबी, उस घाटी को क्या कहेंगे, उस वैली को क्या कहेंगे? उस वैली को कहा जाता है दून, और इसलिए हम नाम लगाते हैं देहरादून, कोटली दून, ठीक है, पाटली दून। ये जो शिवालिक क्षेत्र हैं जो कि वो फुट हिल में स्थित है, उसके पश्चिम में सिंधु से पूर्व टिस्टा के बीच फैले समतल मैदान को भाबर कहा जाता है। तो भाबर और बांगर ये सारे हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। यह समानता 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ी हिमालय नदियों द्वारा अचानक ढाल भंग होने के कारण शिवालिक अग्र क्षेत्र में कंकर और बजरी के जमाव से निर्मित मेखला है। साथियों, हम आगे पढ़ेंगे, जब आप नदी पढ़ेंगे तो वहाँ नदी जो है वो चार अलग-अलग स्टेज में गुजरती है। एक तराई क्षेत्र होता है, एक भाबर क्षेत्र होता है, बांगर क्षेत्र होता है, फिर एस्चुरीज होती है, वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो इन्होंने यहीं यहीं बता दिया है, ठीक है। तो ये जो तराई क्षेत्र होता है वहाँ बड़े-बड़े कंकर पत्थर होते हैं, उसके बाद भाबर होता है, ठीक है। और आप देखिए कि ये जो भाबर वाला हिस्सा है यहाँ आपको दलदली क्षेत्र भी मिलेगा। हम्म। अब देखिए ये जो शिवालिक वाले के नीचे जो तराई वाला हिस्सा है इसमें कंकर बजरी की सांद्रता बहुत अधिक होती है और यहाँ नदियाँ ऐसे लगती है कि यहाँ लुप्त हो जाती है, ठीक है। ये केवल सूखी घाटी के रूप में दिखाई आपको देती है और इस क्षेत्र को भाबर भी कहते हैं, ठीक है। हालांकि एक चीज़ समझिए, मेरी बात को बहुत ध्यान से समझना है साथियों, मुझे लग रहा है कि यहाँ थोड़ी चीज़ें मगलप हो रही हैं, इसलिए मुझे यहाँ लिख कर बतानी होंगी कुछ चीज़ें।
एक सेकेंड, पेन ले लें। हम्म। साथियों, सबसे पहले हमने बात की कि एक होता है एक होता है भाबर, नदियों के स्टेज की बात करते हैं। एक होता है भाबर, ठीक है, दूसरा है तराई वाला क्षेत्र, तीसरा होता है खादर, चौथा होता है बांगर। साथियों, अब तक जो जो आपको बताया गया उसको दिमाग से निकालिए, फिर से समझिए। मुझे लगता है कि मैंने कुछ मगलअप किया है, इसलिए मुझे बताने होंगे। भाबर वाला जो क्षेत्र है, यहाँ बड़ी बड़ी आपको टीलाएँ मिलेंगी, बहुत बड़े बड़े, ठीक है, और इसमें नदियाँ जो हैं इन शिलाओं के बीच, इस टीलाओं के बीच जो है वो खो जाती हैं, ठीक है। तो ये बातें याद रखेंगे। तो यानी नदियाँ कहाँ खोती हैं? भाबर के क्षेत्र में। तराई क्षेत्र को एक शब्द में बताएं तो ये दलदली वाला क्षेत्र होता है, ठीक है। तो ये जो दलदली वाला क्षेत्र है वो अपने में तराई क्षेत्र है, जो भाबर के साउथ में पाया जाता है, ठीक है। यही यही मुझे बतानी थी आपको, ये बात जानिए। जो पामीर की गांठ है वो ट्रांस हिमालय में स्थित है, ये भी बातें हम हमने पढ़ी है, ठीक है। और मैंने अभी आपको बताया था कि क्यों हम ट्रांस हिमालय को लेकर कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ रहे, क्योंकि ट्रांस हिमालय जैसे काराकोरम है, लद्दाख है, ये जो जास्कर वाला पर्वत है वो ट्रांस हिमालय का पार्ट है। जो हिंदू धर्म की सबसे पवित्र एक श्रेणी है कैलाश पर्वत है, वो ट्रांस हिमालय पर्वतमाला के पश्चिम में स्थित है, वो ट्रांस हिमालय का ही पार्ट है। हिमालय के पश्चिम से पूर्व में स्थित क्षेत्रों के आधार पर हिमालय को विभाजित किया गया है। इन वर्गीकरण में नदी घाटियों की सीमा के आधार पर इनको वर्गीकृत किया गया है। जैसे सतलज और सिंधु के बीच की जो हिमालय है उस हिमालय को कहा गया पंजाब हिमालय। मतलब नदियों के तौर पे अगर हिमालय को बांटे तो सतलज और सिंधु के बीच जो पहाड़ी क्षेत्र है उसको बताया गया पंजाब हिमालय। पश्चिम से पूर्व की तरफ चलें तो कश्मीर तथा हिमाचल को हिमाचल के नाम से, हिमालय के नाम से जाना जाता है, ठीक है, कश्मीर और हिमालय के नाम से जाना जाता है। सतलज और काली नदी के बीच जो हिमालय का भाग है उसे कुमाऊं हिमालय कहते हैं। सतलज और काली ठीक है, काली और टिस्टा नदी के बीच जो हिमालय का की पार्ट है, काली और टिस्टा नदी के बीच उस हिमालय को नेपाल हिमालय के नाम से जानते हैं। और टिस्टा और दिहांग के बीच जो हिमालय है उसको असम हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो साथियों, आपको ये जान लेना है कि सतलज और सिंधु नदी के बीच जो हिमालय है वो पंजाब हिमालय है। सतलज और काली नदी के बीच जो हिमालय है वो हिमालय है कुमाऊं हिमालय। काली नदी और टिस्टा नदी के बीच जो हिमालय है उसे नेपाल हिमालय कहा जाता है। टिस्टा और दिहांग नदी के बीच जो हिमालय है वो असम हिमालय के नाम से प्रचलित है। ये जो ब्रह्मपुत्रा नदी है जो हिमालय के सबसे पूर्वी सीमा बनाती है, इसको याद रखना है। ठीक है, ये जो दिहांग का क्षेत्र है, दिहांग गार्ज, ये हिमालय की दक्षिण की ओर तीखा मोड़ बनाते हुए उसको मतलब ब्रह्मपुत्रा कैसे भारत में इंटर होती है, तो वो, वो दिहांग गार्ज के थ्रू ही भारत में इंटर होती है। भारत की पूर्वी सीमा के साथ जो है वो इस फैल जाती है। ठीक है, और आप ये बात जानिए कि यहाँ के जो पहाड़ी हैं, इसको नॉर्थ ईस्टर्न राज्यों की जो पहाड़ी है इसको पूर्वांचल या पूर्वी पहाड़ियाँ कहेंगे, जो आपको पूरे नॉर्थ ईस्ट की पहाड़ियाँ जो हैं आपको मिलेंगी। ठीक है, पूर्वांचल में पहाड़ियों को जो है वो पटकाई, नागा, मिजो और मणिपुर पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। तो पूर्वांचल की पहाड़ियाँ जो हैं वो पटकाई पहाड़ी हो सकती है, नागा पहाड़ी हो सकती है, मिजो पहाड़ी हो सकती है या मणिपुर की पहाड़ हो सकती है। भारत के लिए हिमालय का एक आपस में बड़ा महत्व है, क्योंकि हिमालय हमारे यहाँ एक क्लाइमेटिक डिवाइड का भी काम करती है, क्लाइमेट को भी जो है वो बांटती है। हमारे यहाँ मानसून जो है हिमालय के कारण होता है। हिमालय साइबेरिया से आने वाली जो हवाएं हैं उसको भी रोकता है। एक नेचुरल बॉर्डर क्रिएट हिमालय करता है। हिमालय वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को, जो पश्चिमी विक्षेप है उसको रोककर हमारे यहाँ जो ठंड में बारिश करवाता है। तो हिमालय हमारे यहाँ जो है वो बहुत ही तरीके से काम करता है, नेचुरल बॉर्डर है हमारा। ठीक है, ये मानसून की पवनों को रोककर वर्षा करवाता है। ठीक है, ये जो अटल टनल है जो दुनिया की सबसे बड़ी टनल है, 9.02 किलोमीटर की अटल टनल, वो हिमालय के जो पूर्वी क्षेत्र है, पीर पंजाल क्षेत्र, यहाँ बनाया गया और ये पूरे वर्ष चालू रहेगी। पूरे वर्ष यह मनाली को लाहौल स्पीति घाटी से जोड़कर रखेगी। इसका निर्माण जो है, अटल टनल का निर्माण B R O border road organisation के द्वारा किया जा रहा है और भारत की सामरिक दृष्टि से अटल टनल जो है वो बेहद बहुत महत्वपूर्ण है।
वर्ष 2002 में तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने इस टनल पर पहुंचकर इसकी आधारशिला रखी थी और 3 अक्टूबर 2020 को रोहतांग मतलब हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा अटल टनल का जो है वो शुरुआत किया गया। इसके डेट याद रख लेने हैं कि गांधी जी के बर्थडे के अगले दिन ही अटल टनल की जो शुरुआत हुई 9.02 किलोमीटर की, और वो भी 2020 में। हिमालय के अनुदैर्ध्य उत्क्रम की चर्चा करें। हिमालय के कई थ्रस्ट मतलब अनुदैर्ध्य उत्क्रम एवं फॉल्ट पाए जाते हैं हिमालय में। अगर आप दक्षिण मतलब साउथ से नॉर्थ की तरफ बढ़ें तो सबसे पहले जो फॉल्ट पाई जाएगी वो है main frontal thrust MFT। MFT और MBT main boundary fault के मध्य जो है वो शिवालिक है। आपको ये बातें याद रखनी पड़ेगी। मेन फ्रंटल थ्रस्ट और मेन बाउंड्री थ्रस्ट के बीच वो शिवालिक हिमालय है। अगर आपसे मेरे से पूछें कि ये जो मिडिल हिमालय है वो किसके बीच है, तो मेन बाउंड्री थ्रस्ट और मेन सेंट्रल थ्रस्ट के बीच जो है वो आपको मिडिल हिमालय पाया जाएगा। और वहीं अगर आप मेरे से पूछें कि ग्रेट हिमालय या बृहद हिमालय कहाँ पाया जाएगा, तो ये MCT मतलब मेन सेंट्रल थ्रस्ट के ऊपर पाया जाएगा। इसे CCZ central crystalline zone भी कहा जाता है। MCT के ऊपर HHC मतलब हायर हिमालयन क्रिस्टलाइन स्थित है। ये, ये जो तिब्बत हिमालय है जिसको टेथियन या HHC या STDS south Tibetan detachment system के मध्य अवस्थित है। इसके उत्तर में Indus Tsangpo estuary zone ITSZ अवस्थित है। ITSZ के उत्तर में ट्रांस हिमालय है और इस उत्क्रम क्षेत्रों की अवस्थिति एवं हिमालय भौगोलिक संरचना के कारण भारत की सर्वाधिक सघनता वाला भूकंपीय क्षेत्र यही बन गया होता है। और इस क्षेत्र में प्लेटों के संचालन के कारण यहाँ भूकंप जो है अक्सर आपको देखने को मिलता है। साथियों, हमने नोट्स पर कुछ समय खर्च किए, अब इसका परिणाम आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में दिखेंगे। आइए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि एसर्शंस रीजन के क्वेश्चन है, कथन है और उनके कारण है। यूपीपीसीएस ने मेंस 2011 में ये प्रश्न पूछा।
कि हिमालय से निकलने वाली सारी नदियाँ सतत वाहिनी हैं। ये तो सही बात है कि हिमालय से जो नदियाँ निकलती हैं वो पेरिनियल होती हैं, उनमें पानी की कमी कभी नहीं होती, ठीक है। और हिमालय नदी अपनी अधिकांश दक्षिणी पश्चिमी, मतलब जो साउथ वेस्ट मानसून से प्राप्त जो है वो करती हैं। तो ये सही बात है कि ये जो साउथ वेस्ट मानसून है उससे ही हिमालय की जो नदियां हैं वो अपनी पानी जो है वो अधिकांश रूप से प्राप्त करता है। हालांकि बर्फ़ के पिघलने से तो पानी उन्हें मिलती ही है और हिमालय का तो सपोर्ट होता ही है, लेकिन उनकी पानी का जो मुख्य स्रोत है वो मानसून ही है। तो ये दोनों आपस में सही है। तो हमने अभी आपको जो है जो बताया है उससे एक क्वेश्चंस तो सॉल्व हो गए 2011 के, ठीक है। इसके बाद हम दूसरे क्वेश्चंस पे आते हैं, जहां पढ़ने की आवश्यकता होगी वहां पढ़ेंगे। इन्होंने R A S R T S pre 2013, क्या इन्होंने सेम प्रश्न जो है वो चेपा है। हिमालय से निकलने वाली सारी नदियां जो है सतत वाहिनी है और हिमालयी नदियों का उद्गम स्रोत हिमालयों में स्थित है। बिल्कुल सही, ये दोनों सही है क्योंकि हिमालय की जो नदियों का उद्गम स्रोत है वो तो हिमानी ही है, वो बर्फ है, बर्फ ही है, वहाँ जो पूरा हिम का जो भंडार है वही तो इसका स्रोत है। यानी कि ये जो बी होगा ये इसका सही उत्तर होगा। यही है कि GHATNA CHAKRA को सॉल्व करने के फायदे। हिमालय की रचना समांतर वलय श्रेणी में हुई, जिसमें से प्राचीनतम श्रेणी कौन है? साथियों हमने देखा कि प्राचीनतम श्रेणी जो है ट्रांस हिमालय वाली श्रेणी है, सबसे प्राचीनतम, ठीक है। उसके बाद बृहत हिमालय वाली श्रेणी है, उसके बाद जो है वो मध्य हिमालय वाली श्रेणी है और सबसे नवीन जो श्रेणी है वो शिवालिक हिमालय वाली श्रेणी है। तो क्या हमारे ऑप्शन में ट्रांस हिमालय है? The answer is no. क्या बृहत हिमालय है? हाँ है, ठीक है। तो हमारे उपयुक्त विकल्प के अनुसार बृहत हिमालय जो है वो प्राचीनतम श्रेणी है, जो ओलिगोसीन युग मतलब कि जो 25 से 40 लाख वर्ष पूर्व जो है वो बनाया गया था, ठीक है। 25 से 40 करोड़ वर्ष ऐसे कर लो, ठीक है। वहीं जो लघु हिमालय है वो मध्य मायोसीन में 14 मिलियन वर्ष पूर्व और शिवालिक हिमालय अभी से 5 वर्ष मिलियन वर्ष पूर्व जो प्लायोसीन युग है वहाँ बना था, ठीक है। इसके बाद हम आगे आए यूपीएससी ने 2010 में ये प्रश्न पूछा है, इसको भी देख लेते हैं। कह कह रहा है यदि हिमालय पर्वत की श्रेणियां नहीं होती, हिमालय होता ही नहीं, तो भारत में सर्वाधिक इनके भौगोलिक क्षेत्रों पर क्या प्रभाव पड़ता? साथियों मैंने अभी आपको बताया कि हिमालय हमारे यहाँ क्लाइमेटिक डिवाइड के रूप में काम करता है, साइबेरिया से आने वाली हवाओं को रोकता है। तो क्या ये देश का अधिकांश भाग में साइबेरिया से आने वाली शीतलहरों का अनुभव होता? बिल्कुल होता, अगर हमारे यहाँ ये नहीं होती तो। एक तो पक्का पक्की सही है। देखा साथियों, नोट्स पढ़ने के क्या फ़ायदे हैं। सिंधु घाटी मैदान इतनी सुविस्तृत जलोढ़ मृदा से वंचित हो जाती, क्यों? क्यों? क्योंकि सिंधु घाटी में जो है नदी ही नहीं होता, ठीक है, और नदी भी होता तो बहुत छोटे स्रोत होते, उनके पानियों की कमी होती, क्योंकि हमारे यहाँ जो मानसून है वो तो हिमालय से टकरा कर हवाएं हमारे यहाँ बारिश करती है, और हिमालय है ही नहीं तो बारिश की कमी होती, ठीक है। तो और बारिश की कमी होती तो हमारे यहाँ नदियाँ सही से काम नहीं करती, जो जलोढ़ मृदा की जो है वो हमारे हम वंचित हो जाते। और मानसून जो है उसका प्रतिरूप आपको उल्टा जो है वो मानसून दिखता, जो आज मानसून हमारे यहाँ दिख रहा है वो मानसून आपको दिखता ही नहीं, ठीक है। तो हमारे ये जो सारे के सारे उत्तर हैं सारे सही हैं, ठीक है। पांचवा है कि उत्तर हिमालय में जो नॉर्थ भारत है, उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो उत्तर हिमालय के एकदम सटे हुए मैदान को कहते हैं हम लोग भाबर का क्षेत्र। ये जो भाबर का क्षेत्र है ना, यहाँ नदियाँ विलुप्त हो जाती हैं, बड़े-बड़े जो है वो आप कंकर पत्थर आपको दिखाई देते हैं ये भाबर के क्षेत्र में, ठीक है। दून जो है वो शिवालिक और मध्य हिमालय के बीच का जो बहुत बड़ी पट्टी है उसको दून कहते हैं। खादर का क्षेत्र कहते हैं कि जब जो नदियां हैं वो उपजाऊ मिट्टी ले लाकर कहीं जमा करती हैं तो वो खादर का क्षेत्र कहलाता है। तराई का क्षेत्र जो है भाबर के जस्ट साउथ में होता है तराई का क्षेत्र, और ये दलदली भूमि होता है, ठीक है, हमने अभी पढ़ा था। और ये यूपीपीसीएस ने 2007 में पूछा प्रश्न, बीपीएससी ने दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे ये प्रश्न पूछा कि हिमालय का का पर्वत पदीय प्रदेश, मतलब कि ये जो हिमालय की जो फुट हिल में जो प्रदेश है वो कौन है, ठीक है, उसे क्या कहेंगे? तो शिवालिक कहेंगे। हिमालय के फुट हिल को क्या कहते हैं? शिवालिक कहते हैं, ठीक है।
सातवां क्वेश्चन है कि ये जो शिवालिक की पहाड़ियाँ हैं वो किन का हिस्सा है? शिवालिक की पहाड़ियाँ हिमालय का हिस्सा है। ठीक है, आसान सा प्रश्न है। अभी मैंने कहा कि नोट्स पढ़ने से आपके क्वेश्चंस आसान हो जाएंगे। ये जो शिवालिक श्रेणी है इसका निर्माण कब हुआ था? इसका निर्माण हुआ था सेनोजोइक में। S for Shivalik, S for Cenozoic. मैंने आपको कहा था ऐसे याद कब कर सकते हैं। शिवालिक की जो है वो निर्माण सेनोजोइक में हुआ था। ठीक है, यानी आज से पाँच से वन पॉइंट सेवन मिलियन एगो। ठीक है, यानी इसको पूर्व प्लायोसीन अर्थात सेनोजोइक जो है वो एज कह सकते हैं। अच्छा, शिवालिक श्रेणियों की ऊंचाई कितनी है? तो इसके ऊंचाई को लेकर जो है हमने अभी देखा था कि इसकी ऊंचाइयां जो है वो हज़ार तक जो है वो टच करती हैं। तो हम इसका उत्तर देंगे, क्या दें इसका उत्तर? इसके इसके उत्तर में आप ये वाला हिस्सा मार सकते हैं कि 850 से 1200 के मध्य जो है वो शिवालिक की जो है वो ऊंचाई है। हालांकि इसकी औसत ऊंचाई 900 से 1100 मीटर के मध्य है। ठीक है, और शिवालिक की जो ऊंचाइयां हैं ना इनमें आपस में भिन्नता पाई जाती है, तो ये इसके करेक्ट ऑप्शंस जो है वो थोड़े कंट्रोवर्शियल हो जाते हैं। ठीक है साथियों, कुमाऊं हिमालय किस को हमने कैसे बांटा था? हमने नदियों के हिसाब से कुछ हिमालय को कुमाऊं कहा, कुछ को जो है वो कश्मीर हिमालय का नाम दे दिया, कुछ को असम हिमालय का नाम दे दिया, कुछ को नेपाल हिमालय का नाम दे दिया। सिंधु और सतलज वाले हिमालय को हमने कश्मीर हिमालय कह दिया। काली और टिस्टा नदी के के हिमालय को जो है हमने नेपाल हिमालय कह दिया। ठीक है, सतलज और काली नदी के बीच की जो हिमालय है उसको हमने कहा कुमाऊं हिमालय, और टिस्टा और ब्रह्मपुत्रा नदी के बीच जो हिमालय है, ठीक है, उसको हमने कह दिया असम हिमालय। तो हमने इसको भी पढ़ा है, ठीक है, इसलिए हमारे लिए यह आसान आसानी पैदा ये कर रहा है। ठीक है, इसके बाद जो शिवालिक की शैल समूह है उसके दक्षिण में भाबर क्षेत्र है। उन भाबर क्षेत्रों का उदाहरण क्या क्या है? उन भाबर क्षेत्र का उदाहरण है गिरिपद स्थिति का। ठीक है, मतलब कि शिवालिक के दक्षिण में भाबर क्षेत्र स्टार्ट होता है और ये जो भाबर प्लेन है वो शिवालिक की फुटहिल वाला हिस्सा है और ये सिंधु के पूर्व में जो है वो टिस्टा नदी तक फैला हुआ है, क्योंकि शिवालिक के बाद भी पूरा फैला हुआ है। आठ से सोलह किलोमीटर की जो है ये पट्टी है और इसका निर्माण ककरी और बजरी के जवाब से हुआ है। ठीक है, आसान सा प्रश्न है क्योंकि हमने अभी इसको पहले भी पढ़ा है।
साथियों, अगर आप हिमालय की यात्रा करेंगे, यूपीएससी ने इसे 2012 में पूछा है, तो आप निम्नलिखित में क्या देखेंगे? हिमालय की अगर आप यात्रा करते हैं तो आप गहरे गड्ढे देखेंगे, ठीक है, यू घुमाव वाले नदी के मार्ग भी देखेंगे, ठीक है। आपको जब नदी पढ़ाया जाएगा तो वहाँ आपको बताया जाएगा कि नदियों के मार्ग जो होते हैं वो नदी एंटीसीडेंट होता है, हाँ ट्रांसीडेंट होता है, नदी के मार्ग जो है वो आपको दिखाएंगे। यू मतलब गार्ड्स निर्माण नदियाँ करती हैं। समानांतर पर्वत श्रेणियाँ भी दिखेंगे। ये जो लैंड फॉल हो, भूस्खलन के लिए उत्तरदायी तीव्र ढाल प्रवणता भी दिखेगी, बहुत स्टीप स्लोप भी दिखेगा जिससे लैंडस्लाइड आसानी पैदा हो सके। तो ये सारी चीज़ें आप जब हिमालय जाएंगे तो आप देखेंगे, मतलब कुछ भी चीज़ें आप छोड़ के नहीं आएंगे जब भी हिमालय आप जाएंगे तो उपयुक्त सारी चीज़ें एक बलित पर्वत के साक्ष्य के रूप में आप देख सकते हैं, चाहे वो गहरे गड्ढे हों, चाहे वो यू टर्न लेने वाली नदियां हों, चाहे वो भूस्खलन के लिए उत्तरदायी तीव्र ढाल हो, ऐसी सारी चीज़ें जो हैं आप देखेंगे। साथियों, ये मैप से रिलेटेड क्वेश्चन है आपसे। इन चार, ये भारत के सबसे उत्तरी क्षेत्र हैं, इसके इन चार, एक दो तीन चार जो है वो अंकित स्थान है और इनमें इन चारों में पर्वतीय श्रेणी के नाम देने हैं, ठीक है। तो इन पर्वतीय श्रेणी के नाम क्या होंगे? ये वाला जो होगा ये होगा लद्दाख, इस श्रेणी का नाम क्या होगा? ये पहली वाली श्रेणी का नाम होगा लद्दाख, ये होगा जास्कर, ठीक है, ये होगा लद्दाख, ये होगा जास्कर, हमने पढ़ा था। तो लद्दाख और एक दो तीन चार इधर से आ रहे हैं ना हम लोग, ठीक है, सॉरी, ये ये वाला हिस्सा जो है ये ट्रांस हिमालय का हिस्सा है, सबसे इधर वाला हिस्सा, तो ये इसको काराकोरम कह देंगे, लद्दाख होगा, जास्कर होगा और पीर पंजाल होगा। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल, यानी ये सी वाला हिस्सा होगा। यूपीएससी ने उन्नीस सौ पंचानवे में पूछा था ये, यानी जम्मू कश्मीर 31 अक्टूबर 2019 के पूर्व के उपयुक्त मानचित्र में एक दो तीन चार की क्रमशः इस प्रकार है: काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल। ये जो ट्रांस हिमालय है उसको तो हमने देख ही लिया। चौदहवां नंबर है कि लघु हिमालय, जिसको मिडिल हिमालय कहते हैं, किसके मध्य में है? तो लघु हिमालय शिवालिक और हिमाद्री के मध्य में है, या महान हिमालय के मध्य में है, क्लियर है, ठीक है, क्योंकि ये यही इसका क्रम है कि ट्रांस हिमालय, उसके बाद महान हिमालय, उसके बाद शिवालिक और इसके बीच में बैठा है लघु हिमालय। छत्तीसगढ़ पीसीएस ने 2015 में यह प्रश्न पूछा कि पश्चिमी भाग में, मतलब भारत का जो उत्तरी हिस्सा है, सॉरी पश्चिमी भाग में वेस्ट वाला हिस्सा है, हिमालय की श्रेणियों का दक्षिण से उत्तर की ओर। साथियों हमने इसको पढ़ा था और बहुत ही अच्छे से पढ़ा था। निम्न में से कौन सा क्रम सही है? दक्षिण से उत्तर की ओर, मतलब नीचे से ऊपर की ओर। तो नीचे से ऊपर में सबसे पहले शिवालिक से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद लघु हिमालय, उसके बाद महान हिमालय, उसके बाद ट्रांस हिमालय। ठीक है, आसान सा प्रश्न है, एक ही प्रश्न इधर से उधर घूम रहा है। विश्व की में सबसे कौन नवीन पर्वत श्रेणी है? तो वो तो निम्नलिखित में से कौन सबसे नवीन पर्वत श्रेणी है? तो वो तो शिवालिक है। ठीक है, और अगर हिमालय भी होता फिर फिर भी हिमालय को भी हम उत्तर मारते। ठीक है, अधोलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए। जास्कर पर्वत श्रृंखला है, लद्दाख है, धौलाधर है, काराकोरम है। क्या कह रहा है इस पे? इसको आप दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ते हुए दिखाइए, दक्षिण से उत्तर की ओर, मतलब सबसे नीचे क्या होगा और ऊपर क्या क्या होगा। साथियों अभी जो हमने आ, ये देखा था काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल, तो यही उल्टा प्रश्न इन्होंने यहाँ पूछ लिया 2013 में। I S प्रीत उन्नीस सौ पंचानवे का उल्टा ही प्रश्न है ये। तो सबसे पहले होगा पीर पंजाल, देखिए आप यहाँ, ठीक है, हमारे पास पीर पंजाल वाला ऑप्शन नहीं है, लेकिन फिर भी हम यहाँ देखते हैं। मतलब आप सबसे अंतिम में तो काराकोरम होगा, अगर काराकोरम नहीं है तो लद्दाख होगा, लद्दाख नहीं है तो जास्कर होगा। ठीक है, तो अब देखिए सबसे पहले देखिए यहाँ काराकोरम पहले न है तो काराकोरम सबसे अंतिम में होगा, उसके बाद लद्दाख होगा, उसके बाद जास्कर होगा और उसके बाद धौलाधर होगा। ठीक है, अगर पीर पंजाल नहीं है तो धौलाधर हिस्सा है शिवालिक का। ठीक है, तो ये इसके उत्तर है। सिर्फ आपको जो है ना वो क्रम इधर से उधर कर दिया जा रहा है। हाँ, ये जो काराकोरम है, लद्दाख, जास्कर श्रेणियाँ हैं, ये ट्रांस हिमालय से संबंधित है, जबकि धौलाधर है जो है वो लघु या मध्य हिमालय की जग का पार्ट है। ठीक है, धौलाधर किसका पार्ट है? लघु या मध्य हिमालय का। ठीक है, ये बातें क्लियर क्लियर हो जानी चाहिए। पीर पंजाल भी लघु या मध्य हिमालय का ही हिस्सा है। अब R A S R T S P में इन्होंने 2013 में एक प्रश्न पूछा, उसको भी देख लीजिए आप। सेम वही प्रश्न जो है यहाँ उलट कर पूछा जा रहा है और सब ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे कि उत्तर दिशा से की ओर क्रम करने वाली पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से उत्तर दिशा की ओर से क्रमवार पर्वत श्रेणी कौन सी है, उत्तर दिशा से। ठीक है, तो साथियों सबसे पहले जो है उत्तर दिशा की ओर क्रम वाली, उत्तर दिशा से नहीं, उत्तर दिशा की ओर, मतलब कि अब ये देखिए सबसे पहले पीर पंजाल हमने देखा था, ये उन्नीस सौ पंचानवे के ही का ही प्रश्न जो है ना वो एकदम उठा के पूछा है। उसके बाद है जास्कर, उसके बाद है लद्दाख और उसके बाद है काराकोरम सबसे अंत में। ये जास्कर, लद्दाख, काराकोरम ये तीनों पार्ट हैं ट्रांस हिमालय के। और पीर पंजाल जो है वो पार्ट आपको दिखेगा मध्य हिमालय के, इन्होंने यहाँ लिख के भी रखा है, पीर पंजाल जो श्रेणी है मध्य हिमालय के पार्ट है। और साथियों अगर सत्रह नंबर के पोस्टमार्टम में हमने देखा था कि धौलाधर जो है वो मध्य हिमालय का हिस्सा था, ठीक है। तो काराकोरम, लद्दाख और जास्कर, K L Z, K L Z, Karakoram, Ladakh और जास्कर ट्रांस हिमालय का हिस्सा है, के एल जेड, ठीक है, K L Z, K L Z trans Himalaya के हिस्से हैं। पीर पंजाल और जास्कर जो है, ठीक है, पीर पंजाल और धौलाधर जो है वो मध्य हिमालय के हिस्से। उत्तराखंड पीसीएस ने 2012 में जो प्रश्न पूछा उसको भी देख लेते हैं। उन्होंने ये कहा कि अब आपको ये करना है कि पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व से मत यानी ये वाला हिस्सा से इधर की ओर, यहाँ से इधर की ओर, पश्चिम की ओर, नेपाल की तरफ से स्टार्ट करो और इधर पहुँचो उत्तराखंड की तरफ, ठीक है। तो नेपाल की तरफ से अगर आप स्टार्ट करना है इधर से, मतलब नेपाल उधर से, तो कंचनजंगा की तरफ से स्टार्ट होगा, ठीक है। उसके बाद एवरेस्ट आएगा, उसके बाद अन्नपूर्णा आएगा, उसके बाद धौलागिरी आएगा, धौलाधर जिसको कहेंगे, ठीक है। तो ये, ये वाला जो है पार्ट होगा, यानी बी होगा आंसर। आरएएस ने उन्नीस सौ छियानवे में ये प्रश्न पूछा है कि उत्पत्ति की दृष्टि से निम्न पर्वतीय श्रेणी में सबसे नवीनतम कौन है? सबसे नवीनतम अजंता है, कैमूर है, पालकोंडा श्रेणी है या पटकाई श्रेणी है। साथियों ये पटकाई श्रेणी जो है वो कहाँ की हिमालय है? ये हमने आपको बताया था, आपको जब नोट्स हम बता रहे थे तो वहीं हमने बताया था कि ये जो पटकाई श्रेणी है हम उसको नॉर्थ ईस्टर्न हिमालय में पढ़ेंगे, ठीक है। तो वहाँ आप इसको देखेंगे। पटकाई श्रेणियाँ जो हिमालय हैं वो टर्सरी युग में हुआ इसका, ठीक है। शेष सभी दक्षिण और मध्य हिमालयों में स्थित है, ठीक है। और प्रायद्वीपीय पठार का भाग है पटकाई श्रेणी। चूँकि प्रायद्वीपीय पठार भारत का सबसे प्राचीनतम भूखंड है, इसमें सबसे नवीनतम श्रेणी जो है पटकाई श्रेणी ही है, ठीक है। पटकोई श्रेणी हिमालय श्रेणियों में स्थित है, इसका निर्माण टर्सरी युग में हुआ, ये हिमालय श्रेणी में स्थित है पटकाई।
और इसका निर्माण टर्सरी युग में हुआ। सभी से सभी दक्षिण और मध्य भारत में स्थित है। ठीक है, इसके ऊपर भी कुछ लिखा नहीं। जो प्रायद्वीपीय पठार का भाग है और चूंकि प्रायद्वीपीय पठार भारत का सर्वाधिक प्राचीनतम भूखंड है, अतः उपयुक्त में से सबसे नवीनतम पर्वत श्रेणी पटकाई श्रेणी जो है वो सबसे नवीनतम है। ठीक है, क्लियर। यहाँ देखिए साथियों, पूर्वी हिमालय में हमने आपको पढ़ाया था कि यहाँ पटकाई श्रेणी की है, नागा, मिजो, मणिपुर में पहाड़ियाँ शामिल हैं। तो पटकाई श्रेणी तो हिस्सा है हिमालय की, और हिमालय की अगर ये हिस्सा है तो ये सबसे नवीन होगी। हाँ, तो इसलिए मैं कह रहा था कि नोट्स को देखिए, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगले प्रश्न पे आते हैं, निम्न में से कौन सा पटकाई पहाड़ियों में संलग्न नहीं है? साथियों, पटकाई पहाड़ियों में असम आता है, तीन एम आता है और एक एन आता है। ठीक है, ए अमन, उससे मैं याद रखता हूँ उसको, ए फॉर असम, तीन एम मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। मैंने अमन बताया था, इससे ए एम एन और एम तीन होता है, क्योंकि ए एम एन में तीन वर्ड हैं तो मैंने कहा लिखा एम तीन होता है और एन नागालैंड। इसमें त्रिपुरा शामिल नहीं होता, त्रिपुरा मीजो के अंदर आता है। ठीक है, मीजो पहाड़ियाँ का। साथियों, पीर पंजाल की बात करें, पीर पंजाल श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी कहाँ है? मैंने आपको बताया था, वहीं बताते ब, बताते हुए कि काराकोरम, लद्दाख और जास्कर के एल जेड वो ट्रांस हिमालय के पार्ट हैं। और पीर पंजाल हो गया आ, जो हिस्सा है वो मध्य हिमालय में है। ठीक है, पीर पंजाल कहाँ है? मध्य हिमालय में है। और पीर पंजाल की जो स्थिति अगर आपसे पूछी जाए तो ये जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, मध्य हिमालय में आगे आते हैं तो धौलाधर है। ठीक है, तो ये आपको पता होने चाहिए। तेईसवां नंबर है अटल टनल। साथियों, मैंने आपको बताया था कि अटल टनल 9.02 किलोमीटर की है। 3 अक्टूबर 2020 को अटल टनल जो है वो खोला गया। इसका निर्माण बी आर ओ के द्वारा किया गया। यह मनाली और लाहौल स्पीति को जोड़ती है। यहाँ पीर पंजाल, मैंने आपको बताया था कि पीर पंजाल कहाँ है, जम्मू कश्मीर के मध्य स्थित है। और पीर यह भारत के लिए सामरिक रूप से जो है महत्वपूर्ण है। 2016 में इन्होंने पूछा यूपी आर ओ ए आर ओ में, तो इसका डी सही होगा।
इसके बाद आगे आते हैं, अगला है कि निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में किस पर्वत श्रेणी को में अटल टनल जो है वो पार करती है, कौन सा पर्वत श्रेणी? साथियों हमने आपको बताया था कि अटल टनल जो है वो पीर पंजाल में पार करती है और पीर पंजाल का भी हिस्सा आपसे पूछा जा रहा है कौन सा, तो वो पूर्वी पीर पंजाल। साथियों अगर आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप क्वेश्चंस के लेवल देखिए कैसे कंफ्यूज ये कर रहा है। पीर पंजाल भी है और आपसे ये भी पूछ रहा है कि कौन सा पीर पंजाल, पश्चिमी पीर पंजाल तो या पूर्वी पीर पंजाल। यानी आपको हिमालय की स्थिति अगर देखिए तो पूर्वी ही होगा, क्योंकि ये आपको जो है लाहौल स्पीति और जो है वो आपको देखिए कि मनाली और लाहौल स्पीति को जो की, की जो घाटी है इन दोनों को जोड़ता है, ठीक है। तो वो आपको समझ में आने चाहिए। किन दो पर्वत श्रेणियों के बीच कश्मीर घाटी स्थित है? कश्मीर की जो वैली है वो कहाँ कहाँ किसके किसके बीच स्थित है? तो ये जो बृहत हिमालय है और पीर पंजाल के बीच जो है वो कश्मीर की घाटी स्थित है, ठीक है। छब्बीसवां नंबर भी सेम वही है जो एमपीपीसीएस ने 2016 में पूछा, वही यूपीपीसीएस ने प्री में 2020 में पूछा। और ऐसा भी हो सकता है कि बीपीएससी इसको इस बार भी पूछ सकती है कि कश्मीर घाटी स्थित कहाँ है। कश्मीर घाटी साथियों अभी हमने चर्चा करी है कि कश्मीर घाटी पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणी, जिसको आप बृहद हिमालय भी कहते हैं, उनके बीच जो है वो स्थित है। सत्ताईसवां नंबर है, निम्न में से कौन अक्साई चीन का भाग है? साथियों अक्साई चीन का जो भाग है वो लद्दाख का पठारी क्षेत्र जो है वो अक्साई चीन का भाग है। काराकोरम तो ट्रांस हिमालय का भाग है, शिवालिक वाला जो हिस्सा है वो हिमालय की फुटहिल वाला भाग है, और कश्मीर जो घाटी है वो आपको पीर पंजाल और हिमाद्री के बीच वाला हिस्सा मिलेगा। तो अक्साई चीन की अवस्थिति भारत, चीन और पाकिस्तान की सीमाएं सीमाएं जो हैं, यहाँ ट्राई जंक्शन है अक्साई चीन, ठीक है। और भारत ने अभी यहाँ एक आ, मुझे याद आ रहा है कि दौलत बेग ओल्डी करके जो है वो पूरी रोड का कंस्ट्रक्शन अक्सा, अक्साई चीन के कुछ दूरी तक किया था, ठीक है। और उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चाइना ने इसको कब्जा कर लिया, तब से भारत और चाइना के बीच ये जो अक्साई चीन है इसका विवाद चलता जा रहा है। तो लद्दाख की जो पठारी क्षेत्र है वो अक्साई चीन वाला क्षेत्र है। ग्रेट हिमालय की औसतन ऊंचाई जो है वो क्या है, या ऊंचाई क्या है ग्रेट ग्रेट हिमालय की? तो सबसे ज़्यादा ऊंचाई ग्रेट हिमालय की ऊंचाई क्या है? तो 8850 मीटर ए एस एल, ठीक है। महान ग्रेट औसतन ऊंचाई तो हमने देख, देखा था कि 6000 मीटर है, जबकि सर्वोच्च चोटी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है सागर तल से 8848 मीटर है, मतलब लगभग 8850 मीटर, 8848 मीटर। और नेपाल और नेपाल एवं चीन की माउंट एवरेस्ट की आधिकारिक ऊंचाई जो है वो 8848.86 मीटर घोषित किया गया। अतः विकल्प ए सही है। हिमालय का पर्यायवाची जो है, सॉरी हिमाचल पर्यायवाची है किसका? हिमाचल जो है वो मध्य हिमालय का पर्यायवाची है, ठीक है। हिमाचल मध्य हिमालय का पर्यायवाची है। हिमाचल उपयुक्त रूप से मध्य हिमालय का पर्यायवाची है। मध्य अथवा लघु हिमालय श्रेणी को महाभारत श्रेणी अथवा हिमाचल हिमालय के नाम से जाना जाता है। मध्य अथवा लघु हिमालय श्रेणी को या तो महाभारत श्रेणी कह दीजिए या इसको लघु हिमालय जो है वो कह दीजिए, वो दोनों सेम है, ठीक है। तो ये उनतीसवां नंबर मुझे लगता है कि फिर से रिपीट होगा, क्योंकि हिमाचल जो है ये किसका पर्यायवाची है, इस तरह के क्वेश्चंस जो है, ये पर्यायवाची जो शब्द लगाया है ना, वो उस क्वेश्चन को थोड़ा कंफ्यूज कर दिया, ठीक है। तीसवा है कि निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए, और यूपीएससी ने इसको 2017 में पूछा है, ये तो महा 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 इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। इन्होंने ये कहा कि भारत में हिमालय केवल पाँच राज्यों में फैला हुआ है, केवल पाँच राज्यों में। साथियों हिमालय अगर हम 31 अक्टूबर 2019 को छोड़ दें तो ये तो केंद्र शासित प्रदेश है इन दोनों। तो हिमाचल प्रदेश पहला राज्य हो गया, उत्तराखंड दूसरा, सिक्किम तीसरा, अरुणाचल प्रदेश चौथा, मेघालय पांचवा, नागालैंड छठा, मणिपुर सातवां, मिजोरम आठवां, त्रिपुरा नौवां। नौ राज्य में हिमालय फैला हुआ है, नौ राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। इसके अलावा असम और पश्चिम बंगाल की पहाड़ी क्षेत्र भी इसके अंतर्गत है। अतः हिमालय पाँच से अधिक राज्यों में इसका विस्तार है। पश्चिमी घाट गुजरात, अच्छा इसमें आते हैं, अगला है, दूसरा है पश्चिमी घाट केवल पाँच राज्यों में फैले हैं, ठीक है। पश्चिमी घाट की भी एक्सपेंशन देख लेते हैं कितने राज्यों में है। पश्चिमी घाट जो है, जो वेस्टर्न घाट है, वो गुजरात से स्टार्ट होता है, वो महाराष्ट्र दो, गोवा तीन, कर्नाटक चार, तमिलनाडु और केरल राज्यों में भी फैला हुआ है पश्चिमी घाट। आप कहेंगे कि सर ये तमिलनाडु में कैसे फैला है? हाँ, आप माहे और कराईकल देखेंगे, ठीक है, और साथ ही साथ पुडुचेरी वाला इलाका देखेंगे। ये जो आइलैंड है ना, कुछ आइलैंड ऐसे हैं जो केरल की तरफ हैं, पश्चिमी घाट की तरफ है, और वो तमिलनाडु का हिस्सा है, ठीक है। तो पश्चिमी घाट तमिलनाडु में भी फैला हुआ है। तो मतलब इस प्रकार छह राज्यों में पश्चिमी घाट जो है वो आपको दिखेंगे। तो ये दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो गया।
पुलिकट झील केवल दो राज्यों में फैली है, ये बातें सौ प्रतिशत श्योर है। पुलिकट झील भारत का दूसरा सबसे बड़ा चिल्का झील है और ये तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में फैला है, ठीक है। तो ये बातें सही हैं, मतलब केवल तीन जो स्टेटमेंट है वो सही है, केवल तीन, ठीक है। इसके बाद हम लोग आते हैं इकतीसवां नंबर पे। इकतीसवां नंबर थोड़ा नीचे, थोड़ा नीचे, ये एम पी पी सी एस ने 2012 में पूछा है कि हिमालय पर्वत श्रेणी में निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं दिखता है। कौन सा, कौन से राज्य में हिमालय नहीं है? उत्तराखंड में हिमालय है, उत्तर प्रदेश में हिमालय तो है नहीं, ठीक है। इसके बाद छत्तीसगढ़ ने 2018 में क्या क्वेश्चन पूछे? हम्म, तो 2018 में छत्तीसगढ़ ने ये पूछा कि कौन सी श्रेणी जो है वो नवीनतम श्रेणी है, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी नवीनतम श्रेणी है? तो हिमालय श्रेणी, और हिमालय में भी नवीनतम कौन होगी? तो शिवालिक, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी नवीनतम श्रेणी है? यूपी पीसीएस ने छत्तीसगढ़ पीसीएस का ही जो है वो छापा है, तो वो होगा नवीनतम श्रेणी हिमाद्री श्रेणी, ठीक है। अरावली, विंध्याचल, पश्चिमी घाट और हिमाद्री, यानी इसमें से जो होगा वो हिमाद्री होगा, ठीक है। भारत असर्शन रीजन का क्वेश्चन है 2019 में। भारत में सर्वाधिक सघनता वाला भूकंपीय क्षेत्र हिमालय क्षेत्र में स्थित है और हिमालय क्षेत्र में कई अनुदैर्ध्य उत्क्रम क्षेत्र शामिल हैं। हमने सबसे अंतिम में पढ़ा था अनुदैर्ध्य उत्क्रम क्षेत्र, और इसी कारण जो है आप देखेंगे कि हिमालय में क्या है, बहुत सारे फॉल्ट लाइन है, और इसी फॉल्ट लाइन के कारण जो है वो आ, इसके एडजस्टमेंट के कारण जो है वो भूकंप आता है, भूकंप वाली क्षेत्र है। तो इसलिए हम कहेंगे कि असर्शन और रीजन दोनों सही है, ठीक है। तो भारत में सर्वाधिक भूकंपीय क्षेत्र हिमालय क्षेत्र में है। इस क्षेत्र का अधिकांश भाग सिस्मिक जोन फोर और फाइव में आता है, और इसके अंतर्गत जो पूर्वोत्तर भारत, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के क्षेत्र शामिल हैं। और भारत में इन्हीं क्षेत्रों में हिमालय का विस्तार है, इसलिए कथन ए सही है। मैंने कहा था कि हिमालय में बहुत सारे फॉल्ट दिखाई देते हैं, ठीक है, थ्रस्ट दिखाई देते हैं, और यही कारण है कि मेन फ्रंटल थ्रस्ट जो है, हमने इस पे चर्चा की है कि मेन फ्रंटल थ्रस्ट किसको अलग करता है। दक्षिण से अगर उत्तर की ओर बढ़ें तो मेन फ्रंटल थ्रस्ट और मेन बाउंड्री थ्रस्ट के बीच जो है आपको शिवालिक वाला हिस्सा मिलेगा। मेन बाउंड्री थ्रस्ट और मेन सेंट्रल थ्रस्ट के बीच जो है वो लघु हिमालय वाला हिस्सा मिलेगा। सेंट्रल क्रिस्टलाइन जोन की बात कर लें तो वहाँ बृहद हिमालय वाला हिस्सा मिलेगा, ठीक है। ये एमसीटी के ऊपर मिलेगा, मतलब मेन सेंट्रल थ्रस्ट के ऊपर वाला हिस्सा है, ठीक है। तो ये हिस्से हैं जहाँ आपको बहुत ज़्यादा भूकंपीय श्रेणी के जो है वो रीजन है, ठीक है। I T S Z के बारे में भी हमने देखा था, जिसको इंडस सैंगपो सैचुरे जोन कहते हैं, ठीक है। ये हिमालय के सबसे उत्तर वाले हिस्सा है, ठीक है, और ये भूकंप प्रवण क्षेत्र है। इसके बाद आगे आते हैं मणिपुर की जो पहाड़ियाँ हैं, अभी मणिपुर तो बहुत चर्चा में है, आपको पता ही है। मणिपुर की पहाड़ियों से घिरा इम्फाल बेसिन एक सुंदर उदाहरण है किसका? तो इम्फाल बेसिन है सरोवरीय मैदान का। अब और यही मैदान में बहुत ज़्यादा आपको पता है कि मैतई समुदाय के लोग रहते हैं, ठीक है। मैतई और कुकी समुदाय के बीच मणिपुर में तो बहुत ही ज़्यादा विभत्स स्थिति हमने देखा कुछ दिन पहले ही। पूर्व में किसी झील के अस्तित्व के कारण तलछट जमाव से निर्मित मैदान को, यानी पहले कोई झील थी और उसके बाद कोई मैदान का निर्माण होता है उसी झील पे, और उस झील को भरते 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 मैदान का निर्माण कर दिए, तो सरोवरीय मैदान इसको कहेंगे। और कश्मीर घाटी एवं इम्फाल बेसिन इसके उच्चतम उदाहरण है। कश्मीर घाटी और इम्फाल बेसिन, यानी कश्मीर घाटी भी पहले जो है कोई झील था और तलछट के जमाव के के कारण जो है वो मैदान का निर्माण होता है और फिर वहाँ लोग बसते हैं, ठीक है, और इसको सरोवरीय मैदान कहते हैं। छत्तीसवां नंबर है, यूपीपीसीएस ने 2019 में पूछा है क्वेश्चन कि हिमालय की जो पर्वत श्रेणी है उसके संबंध में ये बताइए कि मुख्य हिमालय की परतदार श्रेणी जीवाश्महीन है। साथियों ये जो क्वेश्चन है ना यही गलत होगा, क्योंकि हिमालय ना वो एक, एक तरीके से वलित पर्वत है, तैंतीस सी से उठकर बना है, तो सी में तो जीवाश्म होंगे ना, तो इसके जीवाश्म तो मिलेंगे पर्वत पे, तो ये तो गलत है, यानी वन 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 गलत होगा, तो बी तो सीधे सीधे हमारे पास उत्तर आ रहा है, ठीक है। लघु हिमालय की परतदार चट्टानों में समुद्री जीव जंतुओं के जीवाश्म मिलते हैं। बाह्य हिमालय शिवालिक में मानव सभ्यता के अवशेष मिले हैं। वह एकदम से क्लियर है, ये आसान सा प्रश्न है। सैंतीसवां नंबर है कि करेवा फॉर्मेशन। साथियों करेवा की जो फॉर्मेशन है ना, इसको लेकर बीपीएससी ने हाल ही में सवाल पूछे हैं, ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है। हाँ, उत्तर प्रदेश <laughs> ये करेवा की फॉर्मेशन कहाँ होती है पता है आपको? कश्मीर हिमालय में होती है और बहुत ही मज़ेदार प्रश्न है साथियों करेवा फॉर्मेशन। हाँ, एनसीईआरटी आप पढ़ेंगे आपको बहुत अच्छे से जो है वो इसकी नॉलेज मिलेगी। करेवा की जो भू आकृति होती है कश्मीर हिमालय मिलता है, और करेवा जो है ना वो जाफरान की खेती के लिए यानी केसर की खेती के लिए प्रसिद्ध है, ये क्लियर होने चाहिए।
कैलाश पर्वत जो है, जो हिंदुओं का पवित्रतम स्थल है, वो किसका भाग है? साथियों, कैलाश पर्वत जो है, हमने देखा था कि ये ट्रांस हिमालय का ही भाग है, ठीक है। और कहाँ स्थित है? ये तिब्बत में स्थित है कैलाश पर्वत। और यहाँ जाने के लिए हमें चाइना की जो है वो परमिशन की आवश्यकता होती है। हाल ही में हमने, भारत सरकार ने बहुत कोशिश की है कि कैलाश पर्वत तक जो है, मतलब कैलाश पर्वत तक जो है वो आसानी पैदा की जा सके, आसान तरीके से वहाँ तक पहुँचा जा सके। और इसको लेकर भारत सरकार जो है वहाँ तक रोड बनाने की कोशिश कर रही है, जहाँ जहाँ से आसानी से कैलाश पर्वत पर लोग जा सकें अगर उन्हें चाइना से अनुमति मिलती है तो। अब साथियों चैप्टर नंबर थ्री पर पहुँच चुके हैं, जहाँ हम साउथ इंडिया की पहाड़ों को पढ़ेंगे, या मध्य प्रदेश के अंदर की जो पहाड़ें हैं, या छत्तीसगढ़ की जो पहाड़ें हैं, यानी मध्य भारत की पहाड़ें और जो दक्षिण की पहाड़ें हैं उनको पढ़ेंगे। लेकिन उनको पढ़ने से पहले, जैसा कि हम हर क्लासेस में करते जा रहे हैं कि हम इन इसके जो नोट्स दिए हैं बहुत क्रिस्प और बहुत अच्छे नोट्स हैं, इनको पहले पढ़ेंगे। साथियों, भारत का बहुत बड़ा क्षेत्रफल जो है वो प्रायद्वीपीय पठार के रूप में जो है वो दिखता है आपको। यहाँ आपको इग्नियस और मेटामॉर्फिक मतलब आग्नेय और रूपांतरित चट्टानें मिलेंगी। भारत का जो प्रायद्वीपीय भाग है, जो भारत का नीचे वाला हिस्सा है, हाँ, वो भारत का सबसे प्राचीनतम हिस्सा है। ये गोंडवाना भूमि का पार्ट रहा है। ये आप एक बात समझिए कि ये जो पठारें हैं भारत की, ये दो, इसके दो मुख्य भाग हैं, एक मध्य उच्च भूमि और दूसरा है डेक्कन का पठार, ठीक है। नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो कि मालवा पठार के अधिकतर भागों में फैला है, उसे उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। साथियों, उच्च भूमि को या दक्षिण के पठार को बांटते हैं हम नर्मदा नदी से। नर्मदा नदी के उत्तर में, नॉर्थ में, नर्मदा नदी के ऊपर जो पठारें पाई जा रही हैं, जो ऊपर वाली भूमि पाई जा रही हैं, उनको हम हाईलैंड्स कहेंगे, उच्च भूमि कहेंगे, हाईलैंड्स अंग्रेजी में। और उनके नीचे में दक्षिण वाली जो भूमि है, ठीक है, वो उस भूमि को हम कहेंगे डेक्कन का पठार। ये जो विंध्य श्रृंखला है उसके दक्षिण में और मध्य उच्च भूमि तथा उत्तर पश्चिम में अरावली से घिरी हुई है। ये जो अरावली श्रेणी है ना, दुनिया की रेसिडुअल माउंटेन इसको कहते हैं, ठीक है, ये गुजरात के पालनपुर से लेकर राजस्थान और हरियाणा से होकर दिल्ली में जो रायसीना हिल्स है, जहाँ राष्ट्रपति भवन है, वहाँ 800 किलोमीटर की लंबाई तक फैली हुई है।
इसका निर्माण, अरावली का निर्माण प्री कैम्ब्रियन एरा में हुआ, जो आज से, आज से 600 से 570 मिलियन वर्ष पूर्व की स्थिति है। साथियों, यह भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत है अरावली, और यह विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है। अरावली की सबसे ऊंची चोटी का नाम गुरु शिखर है और गुरु शिखर की लंबाई 1722 मीटर की है। अरावली को मैंने अभी आपको बताया कि इसको रिसिडुअल माउंटेन कहते हैं, और रिसिडुअल माउंटेन वैसे माउंटेन को कहते हैं कि जिसमें वैसे माउंटेन हैं जिसमें जिसकी जो है वो इरोजन के कारण धीरे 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 माउंटेन की जो स्टीप है वो हटते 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 उसकी ऊंचाई बहुत कम हो गई। ठीक है, यानी प्रारंभिक समय में, प्रारंभिक पर समय में जो अपरदन की शक्तियां हैं वो अपरदित होते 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 इनके अवशिष्ट पार्ट ही अभी आपको दृष्टिगोचर हैं, अभी आप उसके अवशिष्ट पार्ट को ही देख रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो अरावली थी वो इससे भी ऊंची थी, लेकिन इसका अब भी जो आप देख रहे हैं इसका अपरदन होने के बाद का रूप है। क्योंकि इसका निर्माण पर्वतों के अत्यधिक अपरदन होने से हो, होता है, इसलिए इन्हें घर्षित पर्वत या अवशिष्ट पर्वत भी कहा जाता है। ये घर्षित और अवशिष्ट पर्वत के उदाहरण जो हैं वो विंध्याचल भी है, अरावली भी है, सतपुड़ा भी है। साथियों, एक चीज़ आप ये जानें कि जो सतपुड़ा रेंज है यहाँ कहीं पाया जाएगा सतपुड़ा बीच में। सतपुड़ा रेंज दक्कन पठार का भाग है और सतपुड़ा रेंज का विस्तार गुजरात से शुरू होकर महाराष्ट्र से होते हुए मध्य प्रदेश होते हुए छत्तीसगढ़ राज्यों में होता है। इन श्रेणियों में उत्तरी भाग पर नर्मदा नदी और इनके दक्षिणी भाग पर ताप्ती नदी होती है। सतपुड़ा श्रेणियों जो हैं इन दोनों नदियों के बीच में स्थित है। साथियों, जो याद रखनी है आपको, जो धूपगढ़ चोटी है, धूपगढ़ वो सतपुड़ा की चोटी है, ठीक है, सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है जो पंचमढ़ी में स्थित है। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, कोई आदमी सात पुराण पढ़ लिया है, सात पुराण, ठीक है, तो क्या उसे धूप लगेगी? नहीं, वो धूप का किला बना लेगा, ठीक है। सतपुड़ा, हम मैं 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 जिस तरीके से याद रखता हूँ कि सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़, ठीक है, क्योंकि सतपुड़ा सात पुराण पढ़ लिया इसलिए उसे धूप नहीं लग रही है। ये पंचमढ़ी में स्थित है। कुछ चीज़ें आपको डेवलप करने पड़ेंगे, वहाँ से याद होती है। साथियों, पश्चिमी घाट को सह्याद्री कहते हैं और हमने अभी देखा था कि पश्चिमी घाट जो है वो नदियों के द्वारा तो नहीं बनी गई, बनाई गई है। पश्चिमी घाट का निर्माण तो सबवर्जन के कारण हुआ है, ठीक है। पश्चिमी घाट की औसत ऊंचाई 1200 मीटर की है, ठीक है, जो लगभग शिवालिक के तरीके की ऊंचाई है। शिवालिक की ऊंचाई 900 से 1200 मीटर की है और पश्चिमी घाट की ऊंचाई 1200 मीटर की है। ये बात भी आप देखिए। केरल में पश्चिमी घाट को सभ्य पर्वतम के रूप में जाना जाता है। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी केरल में अन्नाई मुदी चोटी है, ठीक है। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी छब्बीस सौ पंचानवे मीटर की चोटी है, जिसको हम अन्नाई मोदी कहते हैं, ठीक है। और ये है केरल में, तो ये पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। अब आप इसे कैसे याद रखेंगे, तो ये मोदी है ना, इसको मोदी कर देते हैं, ठीक है। तो मोदी जो है वो केरल में ना होके भी एक बड़े नाम के रूप में है, इस तरीके से याद रख सकते हैं। पश्चिमी घाट में सबसे ऊंची चोटी अनाई मोदी, ठीक है। मोदी जो है वो मुड़ नहीं रहे हैं, केरल में उनका कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। सबसे बड़े हैं, देखो मैं ऐसे उसको ऐसे याद रखता हूँ कि मोदी जो है भारत के सबसे ऊंची कुर्सी पर विराजमान है, ठीक है, लेकिन केरल उनके लिए मुड़ नहीं रहा, ठीक है, अन्नाई मोदी, ठीक है। <laughs> पश्चिमी घाट का दक्षिणी क्षेत्र जो है, जो साउथ वाला क्षेत्र है, उत्तरी क्षेत्र के अपेक्षा अधिक ऊंचा है, इसलिए आप देखेंगे कि ऊंची ऊंची चोटियां जो हैं आपको कहाँ दिखेंगी, केरल में, ठीक है। और केरल में भारत का सबसे नवीन, सबसे लोएस्ट स्थल भी हमने देखा, कुल्लीकुडा, ठीक है। पश्चिमी घाट का विस्तार पश्चिमी सागर तट के समानांतर गुजरात से लेकर तमिलनाडु के लगभग 1500 किलोमीटर की लंबाई उत्तर में तापी के मुहाने से दक्षिण में कुमारी अंतर्द्वीप तक पाया जाता है। इन्हें ब्लॉक पर्वत कहते हैं। इनका निर्माण एक खंड के अरब सागर के अपसंवलन के कारण हुआ पश्चिमी घाट का निर्माण। इस पश्चिमी घाट में तीव्र एवं खरा, जबकि पूर्वी ढाल में मंद और सीढ़ी नुमा जो है वो क्रमशः नीचा हुआ पठार है। तो जो पूर्वी घाट है ना, जो ईस्टर्न घाट है, वो थोड़ा झुका हुआ है। हाँ, 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर पश्चिमी घाट मुख्यतः बेसाल्ट शैलों एवं गोवा के दक्षिण ग्रेनाइट एवं नाइस शैलों से निर्माण निर्मित है, ठीक है। तो 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक जो पश्चिमी घाट है वो मुख्यतः बेसाल्ट शैलों से और गोवा से दक्षिण जो है, जो मतलब गुजरात वाला और महाराष्ट्र वाला इलाका है, वहाँ ग्रेनाइट और नीस से बना हुआ है। तो 16 डिग्री तक तो बेसाल्ट से, उसके आगे ग्रेनाइट और नीस से बना है।
ये जो नल्ला मलाई पहाड़ियाँ हैं आंध्र प्रदेश में और तेलंगाना एवं तेलंगाना के मध्य सीमा बनाती है। नल्ला मल्ला पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश में भी हैं, तेलंगाना में भी हैं और ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बीच सीमा बनाती हैं। ये पहाड़ियाँ कृष्णा और पेनार नदी के बीच जो है वो स्थित हैं। कौन? नल्ला मल्ला पहाड़ी। और यह पूर्वी घाट की पहाड़ी में पूर्वी तटीय मैदान के समानांतर उड़ीसा से नीलगिरी पहाड़ियों के मध्य विस्तृत है। एक पहाड़ी है जवादी पहाड़ियाँ जो तमिलनाडु में स्थित है। जवादी पहाड़ियाँ कहाँ है? तमिलनाडु में। जवादी पहाड़ियों की रानी के नाम से विख्यात नीलगिरी पहाड़ी, नीलगिरी आपको याद ही होगा, बायोस्फीयर रिजर्व भी है। पहाड़ियाँ पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल है ये, ठीक है, मीटिंग पॉइंट है ये। डोडा बेटा नीलगिरी पहाड़ी की सर्वोच्च ऊंची चोटी है। साथियों, जो वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट है वो जहाँ मिलती है उसको हम क्या कहेंगे? नीलगिरी पहाड़ी। और नीलगिरी पहाड़ी की सर्वोच्च ऊंची चोटी है डोडा बेटा। दक्षिण भारत की प्रसिद्ध डोडा मतलब तमिलनाडु जनजाति यहीं निवास करती है। अन्नामलाई जो पहाड़ियाँ हैं वो केरल और तमिलनाडु की सीमाएं बनाती हैं। साथियों, हमने देखा था अभी नल्ला मल्ला पहाड़ी आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सीमा बनाती है और अन्नामलाई जो है वो केरल और तमिलनाडु की सीमा बनाती है। और अन्नाई मुडी, अन्नाई मुडी जो है वो अन्नामलाई पहाड़ी की जो है वो सर्वोच्च ऊंची चोटी है और वेस्टर्न घाट की भी सर्वोच्च ऊंची चोटी अन्नाई मुडी ही है। नीलगिरी पर्वतमाला तमिलनाडु, केरल और कर्नाटकों में विस्तृत है और यह एक पर्वत ग्रंथि है। साथियों, कार्डोमम पहाड़ियों की भी चर्चा कर लें। कार्डोमम पहाड़ियाँ दक्षिण भारत में, दक्षिण पश्चिम घाट में केरल के दक्षिण पूर्वी हिस्से और तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिमी हिस्से में अवस्थित है। कार्डोमम पहाड़ियों में इलायची की जो पहाड़ी हैं, कार्डोमम को हिंदी में इलायची ही कहेंगे। इलायची की खेती बहुत व्यापक तौर से होती है, इसलिए इसका नाम कार्डोमम पहाड़ी कही, कही जाती है। इसके बाद है यानी कार्डोमम पहाड़ियाँ कहाँ हैं? तमिलनाडु में। सिर्फ ऐसे याद रखना है, कार्डोमम कहाँ है? तमिलनाडु में। अन्नामलाई कहाँ है? तमिल तमिलनाडु में। और केरल अन्ना, ये जो टोडा बेटा जो है वो किसकी सबसे ऊंची चोटी है? वो नीलगिरी की। ठीक है, ऐसे याद रखना है। अगर आपको पूछा जाए कि सेवरॉय पहाड़ियाँ जो है वो किसकी कहाँ है, वो तमिलनाडु में है, तमिलनाडु के सलेम में स्थित है। ये पहाड़ियाँ पूर्वी घाट का हिस्सा है। तमिलनाडु में प्रसिद्ध जो हिल स्टेशन है यारकॉड, इन्हीं पहाड़ियों पर स्थित है।
महादेव की पहाड़ियाँ सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के भाग हैं जो मध्य प्रदेश में स्थित है। कैमूर की पहाड़ियाँ जो हैं वो मध्य प्रदेश से बिहार तक विस्तृत हैं, सासाराम तक। गढ़जात की पहाड़ियाँ जो हैं उड़ीसा राज्य में स्थित है। यहाँ गढ़जात की पहाड़ियाँ में गोंड जाति जो है वो निवास करती है। अजंता श्रेणी की जो पहाड़ियाँ हैं उसमें केवल महाराष्ट्र राज्य में जो है वो आ, ही स्थित है वो। रामगिरी की पहाड़ियाँ जो हैं वो तेलंगाना में स्थित हैं, ठीक है। रामगिरी की पहाड़ियाँ या पूर्वी तट या महेंद्र पर्वत का हिस्सा है। मैकाल श्रेणी की जो सतपुड़ा श्रेणी का पूर्वी भाग है यह मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। साथियों, मैंने एक बार आपके साथ इसको पढ़ा, लेकिन आपको लग रहा होगा कि सिर्फ और सिर्फ सर ने इसको पढ़ा है और इससे होने होने जाने वाली क्या चीज़ें हैं। अन्ना मना अन्नामलाई पहाड़ी को लेकर आप कहेंगे कि सर ये तो तमिलनाडु में पाया जा रहा है, ठीक है। अन्नाई मोदी जो है आप कहेंगे कि वेस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा चोटी है, ठीक है। नीलगिरी का सबसे ऊंचा चोटी डोडा बेटा है। ये चीज़ें आपको याद हो चुकी हैं और जब हम क्वेश्चंस को बनाएंगे फिर आप देखेंगे कि आपको कैसे पता चलेगा कि पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जानते हैं। धूपगढ़ जो है वो धूप जो सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। आपको ऐसे चीज़ें याद होती जाएंगी और जब आप बनाएंगे क्वेश्चंस जो हम अभी बनाने वाले हैं, आसानी पैदा होगी, बहुत सारी आसानी। साथियों, प्रश्नों पर आते हैं। पहला प्रश्न है कि निम्न में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है। इस पर तो इतनी चर्चा हो चुकी है कि आप आँख बंद करके भी इसका जवाब दे सकते हैं। अरावली जो है सबसे पुरानी है और अरावली की जो का जो हिस्सा है ना वो आपको कहाँ तक दिखता है, दिल्ली तक दिखता है, ठीक है। और दिल्ली में जो रायसीना हिल्स है वो मतलब जहाँ राष्ट्रपति भवन है वो अरावली में ही जो है वो बनता हुआ आपको दिखेगा। तो ये जो रायसीना हिल्स वाला हिस्सा है वो अरावली का ही हिस्सा है। इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन एरा में हुआ था। अरावली की सबसे ऊंची चोटी का नाम जो है वो गुरु शिखर है, ठीक है। और विश्व की सबसे कोई प्राचीनतम अगर पर्वत होगी उनमें से अरावली का नाम आता है, ठीक है। तो पुरानी श्रेणी है, गुजरात के पालनपुर से लेकर राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली तक फैली है अरावली, ठीक है। 800 किलोमीटर की जो है वो पूरी लंबाई है अरावली की। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी सबसे पुरानी है? साथियों, ये इतनी बार पूछा जा चुका है, ये प्रश्न सेम है।
ठीक है, तो ये अरावली होगा इसका आंसर। निम्नलिखित में से 2017 में पूछा गया, 2016 में छत्तीसगढ़ पीसीएस ने इसको फिर से पूछा कि भारत की प्राचीनतम जो पर्वत श्रृंखला है कौन है, तो वो अरावली है। अरावली श्रेणी किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में तो स्थित है ही है, ठीक है, राजस्थान, गुजरात, हरियाणा और कहाँ, दिल्ली। भारत की प्राचीनतम श्रेणी, कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जिसमें इन्होंने नहीं पूछा है, आप देख लें एम पी पी सी एस में पंचानवे, उन्नीस, दो हज़ार दस, दो हज़ार चौदह में आर ओ में पूछा। अरावली पर्वत श्रेणी की अनुमानित आयु कितनी है? अनुमानित आयु लगभग आप 570 मिलियन वर्ष हमने देखा था अभी। यूपीएससी ने इसको 2001 में पूछा। यूपीएससी थोड़ा अलग करी लेकिन पूछा जरूर अरावली से, ठीक है। सबसे प्राचीन आप देखिए पर्वत में कौन सा पर्वत वाला भाग है, तो भारत का प्रायद्वीपीय पठार, ये थोड़ा अलग किया, ठीक है, छत्तीसगढ़ पीसीएस ने। लेकिन ये, ये भी फिर रटा रटाया ही क्वेश्चंस पूछा जा रहा है कि सबसे पुराना प्राचीनतम भाग जो है प्रायद्वीपीय पठार है, जो गोंडवाना भूमि का हिस्सा था, ठीक है, प्रायद्वीपीय पठार। और इसका कुछ पार्ट जो है आपको मेघालय में भी दिख रहा है, जो मालदा फॉल्ट के द्वारा अलग होता है, हमने पीछे भी पढ़ा है, ठीक है साथियों। इसके बाद है कि रे, रेसिडुअल माउंटेन, हमने आपको बताया था कि रेसिडुअल माउंटेन का जो आ, आ, बहुत बड़ा एग्जांपल है अरावली है। आ, फिर आप देखेंगे कि वो सतपुरा भी हो सकता है उसका, तो रेसिडुअल माउंटेन के एग्जाम्पल हैं, ठीक है, ब्लॉक माउंटेन। निम्नलिखित में से सबसे ऊंची चोटी जो है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम कौन सा है? साथियों वेस्टर्न घाट की जो सबसे ऊंची चोटी है वही दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है और उसका नाम है अन्नाई मुदी। अन्नाई मुदी की जो है वो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर की जो है वो ऊंचाई है और ये केरल में है, ठीक है। ये चोटी पश्चिमी घाट का जो है वो पार्ट है। लिखित में से दक्षिण भारत का सबसे ऊंची चोटी जो है वो अन्नाई मुदी है। मैं कह रहा हूँ कि आपको फिर से हाथ नहीं पकड़ने को मिलेगा। भारतीय महाद्वीप की, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी मतलब इंडियन पेनिनसुला की सबसे ऊंची चोटी का नाम अन्नाई मुदी, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर, केरल। नर्मदा और ताप्ती इन नदियों के बीच जो पहाड़ी स्थित है वो कौन है? सतपुरा। और सतपुरा की ऊंची चोटी है जो सात पुराण पर लेता है वो धूपगढ़, ठीक है, आपको पता ही है। उत्तर से शुरू करो और दक्षिण की ओर जाओ, मतलब ऊपर से नीचे की ओर जाओ और आपको सही पहाड़ियों के नाम जो हैं वो बताने हैं। तो सबसे पहले है नल्ला मल्ला पहाड़ी, उत्तर से दक्षिण, निम्न उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर दी गई पहाड़ियों का सही क्रम कौन सा है? तो सबसे पहले नल्ला मल्ला पहाड़ी। साथियों, नल्ला मल्ला पहाड़ी हमने देखा था कि ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की बाउंड्री को जो है वो तय करता है। जवादी पहाड़ी तमिलनाडु में है। नीलगिरी पहाड़ियाँ जो हैं वो ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट को जोड़ती है। इसके नीलगिरी का सबसे ऊंचा चोटी का क्या नाम है? डोडा बेटा, अन्नामलाई पहाड़ियाँ, तो इसके सी उत्तर होगा। नल्ला मल्ला पहाड़ी मैंने कहा कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मध्य सीमा बनाती है। ये पहाड़ियाँ कृष्णा और पेन्नरू नदी के मध्य स्थित हैं। कृष्णा और पेन्नरू नदी के मध्य स्थित है। जवादी पहाड़ियाँ तमिलनाडु के राज्य में स्थित हैं और जवादी पहाड़ियाँ जो हैं इन्हें पहाड़ियों की रानी के नाम से विख्यात नीलगिरी जो पहाड़ियाँ हैं वो पूर्वी और पश्चिमी घाट को जो है वो जोड़ती हैं। अन्नामलाई पहाड़ी जो है वो केरल और तमिलनाडु के तट पर स्थित है। साथियों में हम लोग ये पढ़ चुके हैं, कितनी बार इसको पढ़ेंगे। झारखंड पीसीएस ने 2016 में क्या प्रश्न पूछे? उन्होंने कहा कि आपको ना ये जो हाईलैंड्स हैं इनको क्रम में सजाना है, ठीक है। तो महादेव पर्वत श्रृंखला, उसके बाद मैकाल श्रृंखला, उसके बाद छोटा नागपुर पठार, उसके बाद खासी की पहाड़ियाँ, इन सारे की ऊंचाई जो है यानी इसी क्रम में है, तो यानी ए होगा उत्तर। महादेव पर्वत श्रृंखला, ठीक है, महादेव और मैकाल जो है वो तो आपको सतपुड़ा का पार्ट है। छोटा नागपुर की जो श्रेणी है और तथा सबसे पूर्व खास की श्रेणियाँ मेघालय में स्थित है, ठीक है। ये ठीक प्रश्न था एक तरीके से, लेकिन इसमें भी कोई दम नहीं था क्योंकि हमने महादेव और मैकाल को जो पढ़ाई है, छोटा नागपुर और खासी पहाड़ियों को पढ़ाई है, लेकिन ये हाईलैंड्स को लेकर पूछा जा रहा है तो ये थोड़े अटपटे और बहुत ही कठिन सवाल हैं ये। क्यों? क्योंकि महादेव पहाड़ियों की भी आपको लंबाई पता होनी चाहिए, मैकाल की भी, छोटा नागपुर की भी, खासी की भी, और ये याद करना थोड़ा संभव नहीं है। तो ये जो झारखंड पीसीएस वाले हैं, मुझे लगता है कि दुनिया के में अगर सबसे ज़्यादा टफ कोई एग्ज़ाम लेता है वो झारखंड पीसीएस वाला ही है। हम्म, और इसके सिलेबस भी बहुत ज़्यादा वास्ट हैं, ठीक है। टफनेस में झारखंड पीसीएस है। अब आ गया बीपीएससी। बीपीएससी अब तक बड़ा आसान प्रश्न पूछा पूछ रहा था और अभी आसान नहीं दिखेगा। 2016 में बीपीएससी ने पूछा कि निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलता है। साथियों कितना आसान, पहाड़ियों की रानी के बारे में इन्होंने पूछा है, नीलगिरी पहाड़ी, ठीक है। डोडा बेटा इसके सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, छब्बीस सैंतीस।
आगे आते हैं। डोडा बेटा चोटी जो है वो नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है, जहां पूर्वी और पश्चिमी घाट मिलते हैं। बीपीएससी ने उन्नीस सौ निन्यानवे में भी यही क्वेश्चन पूछा था। वो पूर्वी पश्चिमी मिलते हैं तो कौन बनता है? नीलगिरी। ठीक है, आप देखिए तो सही कितना आसान है। निम्नलिखित में से कौन एक कर्नाटक, साथियों कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, कौन? नीलगिरी पहाड़ियाँ जो है यही मिलाती हैं, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। नीलगिरी पर्वतमाला जिस राज्य में स्थित है, कहाँ? तमिलनाडु में भी है, कर्नाटक और केरल में ही है, तमिलनाडु होगा इसका आंसर। भारतीय समुद्र शास्त्रियों ने अरब सागर के तल में बम्बई से पश्चिम दक्षिण पश्चिम में 455 किलोमीटर दूर एक नए 1505 मीटर ऊंचे पर्वत की खोज की है। इस पर्वत का नाम क्या रखा है? इन्होंने रमन सागर पर्वत नाम रखा है। उन्नीस सौ पंचानवे में ये क्वेश्चन था और थोड़ा रिडंडेंट क्वेश्चन है। ठीक है, भारतीय समुद्र यात्रियों ने तीन समुद्र पर्वत श्रेणियां खोज की हैं, जो एक एक मध्य हिंद सागर के बेसिन में, दूसरा अरब सागर में और तीसरा मुंबई से 455 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में खोजा गया। इस पर्वत का नाम महान वैज्ञानिक सीवी रमन के नाम पर रमन सी माउंट रखा गया और अन्य दो के नाम पनिकर और बाडिया रखा गया। इक्कीसवां है कि इसको याद नहीं करना है भाई। इक्कीसवां है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? साथियों नहीं है। यूपीएससी ने जब देखा कि बहुत सारे बच्चे जो है वो एकदम रट के आ जा रहे हैं क्वेश्चंस को, तो उन्होंने ये छोटी-छोटी ट्रिक अपनानी शुरू की कि नहीं है, यहाँ इनमें से केवल वही है, ऐसे ऐसे प्रश्न। ठीक है, तो कौन सा सही नहीं है? पश्चिमी घाट की उत्तरी क्षेत्र, मतलब नॉर्थ वाला जो क्षेत्र है, अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है। ये तो बहुत गलत है। हमने देखा था कि पश्चिमी घाट की जो दक्षिणी क्षेत्र है वो बहुत ऊंचाई पे है और इसलिए दक्षिणी क्षेत्र में आप अन्नाई मोदी भी देखते हैं। ठीक है, तो अन्नाई मोदी चोटी जो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर की है वो तो दक्षिणी घाट पे है, तो ये तो पहला ही सरासर गलत हो गया। तो आईएएस की जो प्री है तो एकदम से गलत है। ठीक है, बाईसवां है कि भारत में फैली कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य में फैली है? एक ही राज्य में फैली है अजंता, अभी हमने देखा था इसको। महाराष्ट्र और कर्नाटक, महाराष्ट्र और कर्नाटक के पश्चिमी तट पर पश्चिमी घाट को क्या कहलाते हैं? महाराष्ट्र और कर्नाटक में वेस्टर्न घाट को क्या कहते हैं? सह्याद्री कहते हैं। ठीक है, ये बीपीएससी ने 2000 में पूछा था। अब आपको क्या करना है, इसको अरेंज करना है। अरेंज करिए किसको? दक्षिण से उत्तर की ओर, दक्षिण से उत्तर मतलब नीचे से ऊपर की ओर लेके जाइए। ठीक है साथियों, नीचे से ऊपर की ओर अगर आपको लेके जाना हो तो सबसे पहले सतमाला पहाड़ी लीजिए लिखिए, उसके बाद कैमूर पहाड़ी, उसके बाद पीर पंजाल पहाड़ी और उसके बाद नागा पहाड़ी। सॉरी सॉरी सतमाला, कैमूर, नागा। सतमाला पहले होगा, दूसरे में होगा कैमूर, तीसरे में होगा नागा और, और मतलब one two four three B होगा आंसर। ठीक है, मतलब नीचे से अगर ऊपर सीधे जाएं, क्योंकि सबसे ऊपर अगर आप जाएंगे तो सबसे ऊपर तो है पीर पंजाल, तो जो सबसे तीन सबसे अंतिम में जिसका होगा वही होगा आंसर, तो बी होगा आंसर। बहुत आसान सा प्रश्न है, यूपी पीसीएस ने 2015 में पूछा है। कार्डोमम मतलब इलायची पहाड़ियाँ कहाँ है? साथियों इलायची पहाड़ियाँ जो है केरल और तमिलनाडु की सीमाएं बनाती हैं। ठीक है, भारत की दक्षिणतम पर्वत, एकदम दक्षिण में जो पर्वत है वो कौन सा है? वो कार्डोमम पहाड़ी है। ठीक है, वो यहाँ इलायची की खेती होती है। सेवरॉय पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है सेवरॉय। ठीक है, इसके बाद अट्ठाईसवां नंबर है, इनमें से कौन सी पहाड़ियाँ जो है महाराष्ट्र में स्थित नहीं है, कौन सी पहाड़ी श्रेणी? तो बालघाट महाराष्ट्र में है, हरिश्चंद्र श्रेणी महाराष्ट्र में, सतमाला श्रेणी महाराष्ट्र में है। ठीक है, मांडव पहाड़ियाँ जो है महाराष्ट्र में नहीं है, मांडव पहाड़ियाँ जो है वो गुजरात में स्थित है। उनतीसवां नंबर है कि निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन ये है पूछा जा रहा है। सेवरॉय पहाड़ियाँ जो है वो तमिलनाडु में, ये सही है। नल्ला मल्ला पहाड़ियाँ जो हैं वो आंध्र प्रदेश में है, नल्ला मल्ला पहाड़ी आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सीमाएं जो हैं वो तय करता है। गढ़जात पहाड़ियाँ हमने देखा था उड़ीसा में है, और मांडव जो है वो पहाड़ियाँ गुजरात में है, मांडव महाराष्ट्र में नहीं है। So answer would be B. ठीक है, इसके बाद आप आइए, यूपीएससी ने 2014 में ये प्रश्न पूछा, कार्डोमम पहाड़ियाँ जो हैं निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है? कार्डोमम पहाड़ियाँ कोरोमंडल तट पे है? नहीं, कार्डोमम पहाड़ियाँ जो हैं वो आप देखेंगे कि वो केरला और तमिलनाडु की सीमा तय करती है, तो ये तो महा गलत हो गया। कैमूर पहाड़ियाँ कोंकण तट पे है? नहीं, कैमूर पहाड़ियाँ जो है छत्तीसगढ़ से लेकर बिहार तक उस बनती है, तो ये भी गलत हो गया। महादेव पहाड़ियाँ जो हैं वो महादेव पहाड़ियाँ सतपुड़ा का पार्ट है, हमने देखा था, तो ये मध्य भारत में है स्थित, यानी ये सही है। मिकिर पहाड़ियाँ जो है वो पूर्वोत्तर का पार्ट है, यानी तीन और चार जो है ये सही है। आगे आते हैं, महादेव पहाड़ियाँ जो है वो सतपुड़ा का पार्ट है, अभी हमने देखा था। इसके बाद आइए आगे, धूपगढ़, हमने कहा था कि बहुत पढ़ लोगे तो धूप से, धूप का एक बहुत बड़ा जाल बनाओगे, सतपुड़ा का सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, रामगिरी पहाड़ियाँ किस पर्वत का भाग है? साथियों रामगिरी पहाड़ियाँ जो है ये महेंद्र पर्वत का हिस्सा है पूर्वी घाट में। ठीक है, तो ये पूर्वी घाट महेंद्र पर्वत का हिस्सा है। इसके बाद रामगिरी रामगढ़ की पहाड़ियाँ छत्तीसगढ़ के मैकाल श्रेणी में भी स्थित है। ठीक है, तो रामगिरी दो दो जगह स्थित है, इसलिए इसके उत्तर थोड़े कंट्रोवर्शियल हो गए, तो इसके उत्तर तो होंगे मैकाल। ठीक है, चूँकि मैकाल श्रेणी सतपुड़ा श्रेणी का पूर्वी भाग है, चूँकि मैकाल जो श्रेणी है वो सतपुड़ा श्रेणी का पूर्वी भाग है, इसका उत्तर बी सी दोनों होगा। ये सतपुड़ा भी हो सकता है, मैकाल भी हो सकता है, लेकिन मेरे उत्तर से मैकाल होना चाहिए, यानी ई होगा आंसर इसका। ठीक है, तो ये प्रश्न ही त्रुटिपूर्ण है। पारसनाथ पहाड़ियाँ की ऊंचाई कहाँ है? साथियों, पारसनाथ जो पहाड़ी है वो झारखंड के गिरिडीह में स्थित है और इसकी ऊंचाई जो है वो तेरह सौ पैंसठ मीटर की है। मैंने आपको कहा था कि झारखंड पीसीएस ना थोड़े ज़्यादा ही मार्स से जो है वो लोगों को लाने की कोशिश कर रहा है। अब ये पूछ रहा है कि पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है, ठीक है। अगर जैसे हम लोग दूसरे राज्यों से है, इसके क्वेश्चन ऐसे अटपटे होते हैं कि मतलब बहुत ही रटना पड़ता है इसके एग्जाम को अगर देना हो तो, ठीक है। तो तेरह सौ पैंसठ मीटर की पारसनाथ पहाड़ी है। यह पहाड़ी छोटा नागपुर पठार के छोर पे है और झारखंड की सबसे सर्वोच्च चोटी है। जैसे बिहार की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? सोमेश्वर श्रेणी, ठीक है। उसी तरह पारसनाथ पहाड़ी जो है वो सबसे ऊंची चोटी है और तेरह सौ पैंसठ मीटर की है, ठीक है। इसके बाद पैंतीसवां नंबर है कि गारो, ठीक है, गारो, इनमें से सही उत्तर चुनिए। आपको क्या करना है कि सुमेलित करना है, ठीक है। अब देखिए, चूंकि वो दूसरे उत्तर पे हैं, हम्म, अब गारो जो है वो मेघालय में है, ठीक है। ए वन होगा आंसर, ए वन। अब ए वन में ए बी सी आ जा रहा है, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं मीरी, मीरी है अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है, मीरी है अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है। उसके बाद डालमा, डालमिया नगर, डालमा जो है वो झारखंड का है और कोडाई मलाई जो है वो तमिलनाडु राज्य की पहाड़ियाँ हैं। डालमा झारखंड की है और कोडाई मलाई जो है वो आप यहाँ देख सकते हैं। पश्चिमी घाट की चर्चा करें, ये R O A R O mains दो हज़ार सत्रह में पूछा गया। यह एक भ्रंशोत्थ पर्वत है, यह एक भ्रंशोत्थ मतलब ब्लॉक माउंटेन है पश्चिमी घाट, एकदम सही, ठीक है। इसकी पूर्वी ढाल के मुकाबले में इसकी पूर्वी ढाल क्रमशः नीचा होता हुआ पठार है, एकदम सही है। और इसकी उत्तरी खंड बेसाल्ट से बना हुआ है, ठीक है। इसकी उत्तरी खंड जो है बेसाल्ट से बना है, मतलब लावा बेसाल्ट से बना हुआ है, आच्छादित है, एकदम सही है। तो ए बी सी ये तीनों सही है। साथियों, हमने देखा था कि जो 16 डिग्री तक है पश्चिमी घाट वो बेसाल्ट से बना हुआ है और उसके ऊपर वाला भाग, गोवा के ऊपर वाला भाग जो है वो ग्रेनाइट और नीस से बना हुआ है, ठीक है, वो हमने देखा था, ठीक है। 16 डिग्री तक पश्चिमी भाग बेसाल्ट, सेलो और गोवा से और दक्षिण में ग्रेनाइट और सेलो से बना हुआ है।
कोडाईनाल किस पहाड़ी में स्थित है? कोडाईनाल पालनी पहाड़ी में स्थित है। साथियों, पालनी पहाड़ी मैंने आपको नहीं बताया। कोडाईनाल तमिलनाडु के डिंडीगुल जिले में पालनी पहाड़ी में स्थित है। ठीक है, तो पालनी पहाड़ी तमिलनाडु में है, डिंडीगुल डिस्ट्रिक्ट में, और वहीं कोडाईनाल पहाड़ी भी है। साथियों, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी राजस्थान में विंध्यन पर्वत की श्रेणियों का विस्तार है? तो ये मुकुंदरा की पहाड़ी है। ठीक है, मुकुंदरा की पहाड़ी है, विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है। ठीक है, ये कोटा और झालवाड़ा के बीच जो है वो स्थित है मुकुंदरा की पहाड़ी। निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय चोटी पूर्वी घाटी में अवस्थित है? पूर्वी घाटी में सलहेर अवस्थित है। ठीक है साथियों, पूर्वी घाट पर्वत का विस्तार भारत की मुख्य भूमि के पूर्वी तट के समानांतर उड़ीसा से तमिलनाडु तक है। क्लियर है। पूर्वी घाट के प्रमुख पर्वत चोटियों में मलयगिरी, महेंद्रगिरी, गलीकोंडा, सिंकराम सिंकराम गट्टा जो उड़ीसा में है, मादुगुल्ला कोंडा जो आंध्र प्रदेश में आते, सलहेर चोटी जो महाराष्ट्र में स्थित है। यह पश्चिमी घाट पर्वत की जो है वो चोटी है। ठीक है, और इसकी ऊंचाई पंद्रह मीटर की है। क्वेश्चन पूछा गया इनमें से कौन पूर्वी घाट चोटी में अवस्थित नहीं है? तो सलहेर चोटी अवस्थित नहीं है। गलीकोंडा, साथियों गलीकोंडा आंध्र प्रदेश में है, कोंडा जहां होगा आंध्र प्रदेश में होगा। सिंकराम गट्टा जो है वो उड़ीसा में है, मादुकुला कोंडा जो है वो आंध्र प्रदेश में है। ठीक है, वो महेंद्रगिरी हो या मलयगिरी हो या सिंकराम कोंडा हो, ये सारे जो हैं वो ईस्टर्न घाट के। अब इनको मिलाना है। आप देखिए चालीस नंबर कि सूची वन को सूची दो से मिलाइए। साथियों केरल, केरल में आप देखिए कि सबसे ऊंचा अगर मुझसे पूछना हो तो वो तो अन्नाई मुदी ही होगा केरल के लिए। ठीक है, ए थ्री। नागालैंड के लिए अगर आप मेरे से बात करें नागालैंड के लिए, ठीक है, तो वो होगा सरामती। उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी का नाम तो नंदा देवी होना चाहिए। तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी का नाम डोडा बेटा होना चाहिए, तो मतलब C four three four two one होना चाहिए। इसके बाद हम आते आगे आते हैं कि मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों को पश्चिम से पूर्व की ओर बनाइए, कि मतलब गुजरात उससे स्टार्ट कीजिए और उधर छत्तीसगढ़ उड़ीसा तक लेके जाइए। ठीक है, तो पश्चिम से पूर्व के लिए सतपुड़ा को ले लीजिए, सतपुड़ा का ही पार्ट है महादेव, उसका ही पार्ट है मैकाल, और उसके बाद होता है छोटा नागपुर की पहाड़ियाँ जहाँ रांची वांची स्थित है। ठीक है, क्लियर है। ये जो सतपुड़ा क्षेत्र है उसमें स्थित पहाड़ियों को पश्चिम से पूर्व की ओर दर्शाइए और उनमें से बताइए कि इनमें से कौन सा क्रम सही है। तो सबसे पहला है बरवानी की पहाड़ियाँ, उसके बाद महादेव श्रेणी और उसके बाद मैकाल श्रेणी। ठीक है, सतपुड़ा श्रेणी में स्थित पश्चिम से पूर्व की ओर की स्थिति दर्शाने बरवानी की पहाड़ी, महादेव श्रेणी और मैकाल श्रेणी।
क्यों? क्योंकि एमपी पीसीएस के ये सवाल हैं और चूँकि एमपी स्पेशल आपको पढ़ना पड़ेगा तो ये और क्लियर होगी बरवानी की पहाड़ियाँ। बरवानी की पहाड़ियाँ जो है ना वो कभी नेशनल लेवल पे क्वेश्चंस नहीं पूछे गए हैं इसके, ठीक है। बीपीएससी ने 2019 में क्या प्रश्न पूछे ये देखिए, कन्याकुमारी से जो सटी पहाड़ियाँ हैं उनके क्या नाम है? उनके नाम है कार्डोमम पहाड़ियाँ, जो तमिलनाडु और केरल की बाउंड्री बनाती है, ठीक है। अब साथियों हम आगे आते हैं चौवालीसवें नंबर पे, निम्न में से किस पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? चाय बागान नहीं है, कानन देवन पे चाय बागान है, नीलगिरी पे है, दार्जिलिंग पे है, गिरनार पे चाय बागान नहीं है। साथियों गिरनार पे चाय बागान नहीं है, अन्य सभी पहाड़ियों पर चाय बागान हैं। कानन देवन जो पहाड़ियाँ हैं वो केरल की इदुक्की जिले में अवस्थित है, कानन देवन। इस क्षेत्र में मुन्नार हिल स्टेशन भी स्थित है। मुन्नार क्षेत्र 1870 के दशक में चाय बागानों की शुरुआत हुई थी। नीलगिरी जो है वो दक्षिण, नीलगिरी के दक्षिण में अवस्थित पश्चिमी घाट के महत्वपूर्ण पर्वत है और नीलगिरी चाय के मामले में भारत के विशिष्ट चायों में से एक यहीं पैदा होती है। भारत का जो दार्जिलिंग क्षेत्र है चाय उत्पादन के लिए बहुत प्रसिद्ध है। ये सिक्किम राज्य के दक्षिण में पश्चिम बंगाल में स्थित है दार्जिलिंग। गिरनार जो पर्वत है वो गुजरात में स्थित है, जहाँ चाय बागानों का विकास तो नहीं हो पाया, इसलिए इसका उत्तर डी जो है वो सही होगा। साथियों हम अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हुए अब पर्वत चोटियों को पढ़ेंगे। हमने भारत के सारे पहाड़ों और उनसे आने वाले क्वेश्चंस को पढ़ लिया है। अब उन पर्वतों पर जो ऊंची चोटियां हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम नोट्स से स्टार्ट करेंगे और बहुत अच्छे जैसे ही हम नोट्स पढ़ लेते हैं तो हमारे लिए क्वेश्चंस बनाना बड़ा आसान हो जाता है। जैसे माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे सर्वोच्च ऊंची चोटी है और इसके आठ आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर की चोटी है और ये नेपाल में स्थित है। हालांकि चाइना और नेपाल ने इसकी जो है वो ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा की है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट चार आठ मीटर की है, मतलब आठ हज़ार आठ सौ पचास उनका कहना है, लेकिन हम आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस ही मानेंगे, ठीक है। यानी आठ हज़ार अड़तालीस पॉइंट आठ छः मीटर इन्होंने कहा है। बचेंद्री पाल भारत की पहली महिला थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतेह उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में किया। भारत का सर्वोच्च पर्वत जो है वो के टू है, गॉडविन ऑस्टिन है, ठीक है। यह पर्वत शिखर काराकोरम रेंज में स्थित है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई छियासी सौ ग्यारह मीटर की है। चूँकि के टू पीओके में स्थित है, इसलिए भारत की जो दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो है वो कंचनजंगा है, जो हमारे देश के सिक्किम राज्य में स्थित है।
कंचनजंगा की ऊंचाई पंचानवे सौ अंठानवे मीटर है, एट फाइव नाइन एट, आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर है। वर्ष 2016 में यूनेस्को ने कंचनजंगा को राष्ट्रीय उद्यान को मिश्रित वर्ग के अंतर्गत विश्व धरोहर के रूप में सम्मिलित सम्मिलित किया था। साथियों, फैक्ट को जाने तो भारत की तीसरी सर्वोच्च ऊंची चोटी का नाम नंगा पर्वत है। चौथी चोटी का नाम नंदा देवी है, जिसकी ऊंचाई 7816 मीटर की है और ये पूरा क्षेत्र नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान के रूप में घोषित किया जा चुका है। यूनेस्को द्वारा 1988 में प्राकृतिक महत्व के लिए विश्व धरोहर के रूप में इन्हें संरक्षित किया जा रहा है। साथियों, हमने अभी पढ़ा था कि अरावली की जो ऊंची चोटी है जिसका नाम गुरु शिखर है, 1722 मीटर की है और यह राजस्थान के सिरोही जिलों में अवस्थित है। कामेत और त्रिशूल पर्वत जो श्रेणी है वो उत्तराखंड में स्थित है, कामेत और त्रिशूल पर्वत शिखर। गोसाईनाथ जो है वो तिब्बत में नेपाल की सीमा के निकट स्थित है गोसाईनाथ। माउंट आबू आबू जो है वो अरावली पर्वत का भाग है। उटकमंड नीलगिरी पहाड़ी पर स्थित है और कडाई कुनाल तमिलनाडु के डिंडीगुल जिले में पालनी पहाड़ी पर अवस्थित है। आइए साथियों, अब शॉर्ट नोट्स के बाद क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। बड़े आसान क्वेश्चन है कि माउंट एवरेस्ट कहाँ है? साथियों, नेपाल में है माउंट एवरेस्ट। 8848 मीटर की इसकी ऊंचाई है। नेपाल का कहना है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट आठ छः मीटर इसकी लंबाई होनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद हम आगे आते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन प्रश्न है 2011 में पूछा गया, कौन सा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? ये माउंट एवरेस्ट शिखर है, कहाँ है स्थित? नेपाल में। भारत की पहली नारी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करी, उन्नीस सौ चौरासी में बचेंद्री पाल ने चढ़ाई करी थी। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? बचेंद्री पाल। और माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली पहली महिला, ये पहली भारतीय महिला के बारे बारे में थे बचेंद्री पाल, लेकिन पहली महिला जो थी वो जुंको तोबाई थी। जुंको तोबाई जो है वो 1975 में ही चढ़ गई। वो एक जापानी पर्वत माउंटेनियर्स थी। 16 मई उन्नीस सौ पंचानवे को वो माउंट एवरेस्ट को फतह कर उन्होंने इतिहास रच दिया और यह पूरे विश्व की पहली महिला बन गई जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। ठीक है, दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली महिला पर्वतरारोही का नाम क्या है? माउंटेनियर्स का नाम क्या है? संतोष यादव। ये 2002 में क्वेश्चन पूछा गया। दो बार माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली महिला पर्वतारोही का नाम क्या है? संतोष यादव। संतोष यादव को संतोष नहीं हुआ, इसलिए वो माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ी। ठीक है, यानी भारत की भारत की एवरेस्ट पर चढ़ने वाली द्वितीय महिला है संतोष यादव। ठीक है, एवरेस्ट पर चढ़ने वाली द्वितीय भारतीय महिला का नाम क्या है? संतोष यादव। ठीक है, पहले बचेंद्री पाल ये कारनामा कर चुकी थी।
भारत की सर्वोच्च श्रेणी का क्या नाम है? सर्वोच्च चोटी का क्या नाम है? वो तो गॉडविन ऑस्टिन है, ठीक है। द्वितीय नंबर पे कंचनजंगा आएगा, ठीक है। भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है भारतवर्ष की? तो वो है के टू। भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर का नाम क्या है? तो अगर के टू नहीं दिया हुआ है ऑप्शन में तो कंचनजंगा न मारेंगे, ठीक है। भारत का सबसे ऊंचा जो चोटी है वो कंचनजंगा है। माउंट एवरेस्ट 8848 है, के टू छियासी सौ ग्यारह है, ठीक है। के टू छियासी सौ ग्यारह है, भारत में है। कंचनजंगा जो है पचासी अंठानवे है, ने, भारत और नेपाल के बीच है। मकालू जो है चौरासी तिरसठ है, वो नेपाल में है। इसके बाद हिमालय की ऊंची चोटी जो है कंचनजंगा कहाँ स्थित है? वो सिक्किम में स्थित है, ठीक है। और नेपाल, सिक्किम नेपाल दोनों में स्थित है, ठीक है। तो हमारे हिस्से से वो सिक्किम में स्थित है, सिक्किम नेपाल दोनों में स्थित है। निम्न में से सही क्रम क्या है? ठीक है, तो सही क्रम है माउंट एवरेस्ट, उसके बाद गॉडविन ऑस्टिन और उसके बाद कंचनजंगा और उसके बाद मैकाल, ठीक है। क्योंकि माउंट एवरेस्ट जो है वो 8848 है, गॉडविन ऑस्टिन का जो है हम हमने देखा था छियासी ग्यारह और कंचनजंगा पचासी अंठानवे। नंदा देवी चोटी जो है वो गढ़वाल हिमालय का भाग है, ठीक है। नंदा देवी चो, चोटी जो है वो भारत की चौथी सर्वोच्च चोटी है, छियासी ग्यारह। के टू है, कंचनजंगा पंचासी अट्ठानवे है। उसके बाद नंदा देवी चोटी है, इसकी ऊंचाई अठहत्तर सोलह मीटर है, ये गढ़वाल हिमालय का पार्ट है। भारत की तीसरी जो बड़ी चोटी है वो है नंगा पर्वत। नंदा देवी कहाँ स्थित है? वो है उत्तराखंड में। नंदा देवी, नंदा देवी नेशनल पार्क भी उत्तराखंड में है। नंदा देवी शिखर कहाँ है? वो है उत्तराखंड में, ठीक है। बहुत गुरु शिखर चोटी जो है वो कहाँ है? वो है राजस्थान में। और गुरु शिखर किसका? अरावली की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। निम्नलिखित में से कौन सा अरावली की उच्चतम चोटी है? गुरु शिखर। अरावली की उच्चतम शिखर का नाम क्या है? अरावली की उच्चतम शिखर का नाम जो है ये तो मुझे भी पता नहीं था, ये है कुल्लभगढ़। अरावली की सर्वोच्च चोटी गुरु शिखर है, जो विकल्प में नहीं है। विकल्प में दिए गए शिखरों का सर्वोच्च शिखर कुल्लभगढ़ है, ये मुझे भी नहीं पता था। सत्रह नंबर में आते हैं। निम्नलिखित में से कौन हिमालय की चोटियां जो है वो पूर्व से, हिमालय की चोटी पूर्व से पश्चिम दिशा के सही क्रम से है, यानी असम से उठाइए या अरुणाचल प्रदेश से उठाइए, आइए इधर कहाँ तक, जम्मू कश्मीर तक, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश में नामचा बरवा है, उसके बाद असम में आइए, ये सिक्किम में आइए, कंचनजंगा है, माउंट एवरेस्ट है, नंदा देवी है। आसान सा ये प्रश्न हो गया।
निम्नलिखित पर्वत श्रेणी में कौन सा एक भारत में अवस्थित नहीं है? भारत में अवस्थित नहीं है। गोसाई धान कहाँ है? गोसाई थान कहाँ है? गोसाई थान है नेपाल में। नंदा देवी कामेत त्रिशूल जो है वो भारत में है, ठीक है। और ये ये तीनों जो है वो उत्तराखंड राज्य में अवस्थित है। हमने देखा अध अधोलिखित युग्मों को में कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है? आ, इसमें इसमें माउंट आबू जो है वो अरावली पहाड़िया में है, कोडाई कनाल अन्नामलाई पहाड़ियाँ, उटकमंड जो है वो नीलगिरी और शिमला पीर पंजाल श्रेणी। साथियों कोडाई कनाल जो है अन्नामलाई पहाड़ी में नहीं बल्कि तमिलनाडु के डिंडीगुल जिले में पालनी पहाड़ी में स्थित है। अभी हमने देखा था कोडाई कनाल को लेकर भी पालनी पहाड़ी के पश्चिम में अन्नामलाई जला से जुड़ी हुई है। यहाँ उल्लेखनीय है कि इस प्रकार शिमला पीर पंजाल श्रेणी में नहीं है बल्कि धौलाधर श्रेणी में है, ठीक है। शिमला जो है ये पीर पंजाल में नहीं है, धौलाधर श्रेणी में है, ये भी गलत हो गया। तो बी और डी दोनों सुमेलित नहीं है, इसलिए ये उत्तर थोड़ा कंट्रोवर्शियल है। इसके बाद निम्न में से कौन सी एक चोटी भारत में अवस्थित नहीं है? नामचा बरवा भारत में है, नंगा पर्वत भारत में है, आ, उसके बाद नामचा बरवा भारत में है, वो अरुणाचल प्रदेश के बाद पास वाला हिस्सा है। गुरला मंधाता भारत में नहीं है, आ, कामेत भारत में है, नंगा पर्वत भारत में है। गुरला मंधाता पर्वत शिखर भारत में नहीं बल्कि पश्चिमी तिब्बत में है और नेपाल के पश्चिम उत्तर सीमा में अवस्थित है। और इस प्रकार नामचा बरवा पर्वत श्रेणी अरुणाचल प्रदेश की सीमा के निकट दक्षिण पूर्वी तिब्बत चीन में स्थित है। इस प्रकार गुरला मंधाता और नामचा बरवा दोनों ही पर्वत शिखर भारत में अवस्थित नहीं है। अच्छा, नामचा बर्मा जो है वो भारत में अवस्थित नहीं है, वो चाइना में है, ठीक है। और इसके बाद हम आते हैं गौर लाटा चोटी किस पार्ट में स्थित है? गौर लाटा चोटी, गौर लाटा चोटी सामरी पार्ट में स्थित है, ठीक है। गौर लाटा चोटी सामरी पार्ट के चांदो में पहाड़ी रेंज पर स्थित है, चांदो पहाड़ी रेंज पर स्थित है गौर लाटा चोटी और यह छत्तीसगढ़ राज्य में अवस्थित है। इसकी ऊंचाई 1225 मीटर है। ये कोर छत्तीसगढ़ पीसीएस के लिए जो पढ़ रहे हैं उनके लिए जरूरी था। भारत के राज्य हैं तमिलनाडु, और तमिलनाडु में आपको धूपगढ़ चोटी तो मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। यानी इसके बाद सॉरी धूपगढ़ चोटी कहाँ होगा? धूपगढ़ आ, तो ये इसका है ना, ए, सतपुड़ा का है ना, सतपुड़ा मध्य प्रदेश, यानी डी वन, डी वन कहाँ है? डी वन यानी सी और डी में कोई होगा। तमिलनाडु में डोडा बेटा, डोडा बेटा नागालैंड में आते हैं, नागालैंड में सरामती सी टू, नागालैंड हम पहले पढ़ चुके हैं सरामती।
राजस्थान गुरु शिखर, हाँ गुरु शिखर बहुत बड़ी है, ठीक है। तमिलनाडु जो है वो डोडा बेटा, ठीक है, तो इसका हो जाएगा D answer four three two one. Tamil Nadu के लिए डोडा बेटा, राजस्थान के लिए गुरु शिखर, नागालैंड के लिए सरामती और मध्य प्रदेश के लिए धूपगढ़, ये सारे इसके ऑप्शंस हैं, ठीक है, ये इसके ऑप्शंस बनते हैं।